Hi everyone, this is your host and mentor Prem Pandey welcoming you all to another exciting video of class 9th English. जी हाँ, हम इस बार इंग्लिश पढ़ने वाले हैं। हमने ऑलरेडी आपके class 9th के साइंस के जितने भी चैप्टर Term 1 के एग्जामिनेशन में आ रहे थे ना, उनसे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज बन सकते थे उसकी वीडियो अपलोड कर रखी है। आप ऊपर आई बटन आ रहा है ना, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप उस वीडियो को जरूर देख सकते हो। ठीक है, बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश के एग्जाम में Term 1 के एग्जामिनेशन में आने वाले आपके जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, लगभग हमने 100 से ज्यादा क्वेश्चंस इस वीडियो में रखे हैं आपके लिए। जी हाँ, जिससे आपको सभी तरीके के वैरायटी, पैटर्न, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, ये सभी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। और इंग्लिश लिटरेचर आपको तो पता ही होगा यार कि आपके एग्जाम में 20 मार्क्स का आ रहा है। जी हाँ, 40 मार्क्स का आपका पूरा Term 1 का एग्जामिनेशन है, जिसमें 20 मार्क्स का केवल लिटरेचर आ रहा है। बिहाइव और मूवमेंट से मिलाकर केवल 13 चैप्टर्स आपके इस बार के एग्जाम में आ रहे हैं और इन 13 चैप्टर से हमने इस वीडियो में क्वेश्चंस रखे हैं। ठीक है, तो थोड़ा समय निकालो यार, अपने लिए भी निकालो, पढ़ाई के लिए निकालो और इस वीडियो को जरूर देखो। अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर चाहो तो। नाउ अब हम आपकी इंग्लिश लिटरेचर की जो मेन बुक है बिहाइव, उस बुक का जो पहला चैप्टर है the fun they had, इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज है ना उसको करने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसके पहले मैं आपको इस चैप्टर का ना एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं। अभी हम कौन से साल में हैं आपको पता है, 2021 में है और ये चैप्टर ना 2157 का है, मतलब आज से 100 साल आगे का ये चैप्टर है। अब 100 साल आगे का चैप्टर है तो बच्चे उस समय काफी एडवांस हो जाएंगे। अभी हम कंप्यूटर से पढ़ रहे हैं तो तब के बच्चे तो पूरी तरीके से कंप्यूटर से पढ़ते होंगे ना। तो इस चैप्टर में यही सब बताया गया है। और मार्गी और टॉमी दो बच्चे हैं इस चैप्टर में जिन्हें ना पुरानी बुक मिलती है, मतलब ये बच्चे तो कंप्यूटर से पढ़ते हैं, अब इन्हें नहीं पता है कि बुक्स क्या होता है। जब उन्हें बुक्स मिलती है ना तो ये बच्चे काफी सरप्राइज्ड होते हैं, वो उस बुक के बारे में बातें करते हैं। ये सारी चीजें हमने इस चैप्टर में पढ़ा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्वेश्चंस को करने की कोशिश करेंगे। ये जो हमारा पहला क्वेश्चन है ये एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब इस चैप्टर से कुछ लाइंस हमने ली है, लाइंस को पढ़ो, समझो और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को करते हैं। ठीक है, चलो लाइन को पढ़ते हैं। Gee said Tommy what a waste. जब टॉमी और मार्गी को ये किताब मिलती है ना तो टॉमी कहता है यार कितनी गंदी चीज है, कितनी बकवास चीज है ये। क्यों? क्योंकि अगर तुम इस बुक को एक बार पढ़ लोगे तो तुम्हें इस बुक को फेंकना पड़ेगा यार, इसका कोई काम नहीं रह जाएगा। लेकिन टॉमी वही कहता है जो हमारा टेलीविजन स्क्रीन है, जो हमारा कंप्यूटर वाला टीचर है, इसके अंदर तो लाखों की संख्या में किताबें हैं और हमें इस कंप्यूटर को कभी फेंकना नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर हमने एक बुक पढ़ ली तो हम दूसरी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ठीक है, आगे मार्गी कहती है कि मेरा भी यही सोचना है। मार्गी जो है वो एक लड़की है 11 साल की, और मार्गी ने ना टॉमी के मुकाबले थोड़ा सा कम टेली बुक्स पढ़े हैं। टेली बुक का मतलब क्या होता है? टेली का मतलब होता है स्क्रीन, ठीक है, और बुक का मतलब तो आपको पता है, ऐसी बुक जो कंप्यूटर स्क्रीन पर पढ़ी जाए उसको हम टेली बुक कहते हैं। तो मार्गी कहती है कि मार्गी 11 साल की है और जो टॉमी है वो 13 साल का है। ठीक है, तो मार्गी ने ऑब्वियसली थोड़ा कम बुक्स पढ़े होंगे। क्यों? क्योंकि ये छोटी है ना। अब आगे देखो, फिर मार्गी कहती है कि टॉमी तुम्हें ये किताब कहाँ मिला?
टॉमी कहता है कि घर में। टॉमी थोड़ा सा कुछ पढ़ रहा था और बिजी था, इसलिए उसने क्या किया, अपनी उंगली दिखा दी अपने घर की तरफ और कहा कि मुझे वहीं घर पर मिला है, ठीक है। उसके बाद फिर मार्गी कहती है ये किताब किस बारे में है? टॉमी कहता है ये किताब स्कूल के बारे में है। अब इन लाइंस को पढ़ लिया हमने, चलो क्वेश्चंस को करने की कोशिश करते हैं। Number one question, Tommy calls this book a waste because. अब पूछ रहा है आपसे कि भाई पहली लाइन में टॉमी ने इस किताब को एक बकवास चीज कही है, क्यों कही है? क्या इस किताब को हम स्टोर नहीं कर सकते इसलिए? क्या ये किताब काफी महँगी आती है इसलिए? गलत यार, किताब कहाँ महँगी आती है, कंप्यूटर से तो सस्ती ही आती है ना। क्या हम किताब के पन्नों को पलट नहीं सकते हैं? गलत। क्या किताब हमें कुछ पढ़ाता नहीं है? गलत। पहला वाला हमारा ऑप्शन बिल्कुल सही है। सो फर्स्ट का A is our correct answer. दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि the old book was about. जो टॉमी और मार्गी को पुरानी बुक मिली थी वो बुक किस बारे में थी? ये देखो यहाँ पर टॉमी ने पूछा था ना, मार्गी ने पूछा था ना ये बुक किसके बारे में है, टॉमी कहता है स्कूल के बारे में है, ठीक है। तो देखो स्कूल है क्या यहाँ पर? बिल्कुल है। सी वाला ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा थर्ड क्वेश्चन इसी पैराग्राफ से। थर्ड क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपको पैसेज से एक ऐसा वर्ड ढूंढना है जो लेस का एंटोनिम हो, यानी अपोजिट हो। लेस का मतलब क्या होता है? लेस का मतलब होता है कम, ठीक है। अब पैसेज से एक ऐसा वर्ड ढूंढो जिसका मतलब होता हो ज्यादा। आपके पास ऑप्शंस क्या है? Million, slight, plenty of, deficient. Millions का मतलब होता है लाखों, ठीक है, तो ये कम और ज्यादा तो कुछ मतलब है नहीं। स्लाइट, स्लाइट का मतलब होता है कम, डेफिशिएंट का मतलब भी होता है कम, प्लेंटी का मतलब होता है ज्यादा। सो इस लेस का अपोजिट क्या हो जाएगा? ये प्लेंटी हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर पूछ रहा है कि भाई टेली बुक किसे कहते हैं? मैंने बताया था टेली का मतलब क्या होता है। टेली का मतलब होता है भाई साहब स्क्रीन, और बुक का मतलब आपको पता ही है। तो भाई ऐसी किताब जो किसी स्क्रीन पर पढ़ी जाए, किताब की स्क्रीन पर, मोबाइल की स्क्रीन पर, उसको हम टेली बुक कहते हैं। ये देखो कहीं लिखा है स्क्रीन, हाँ लिखा तो है बुक ऑन स्क्रीन, ऐसी किताब जो स्क्रीन पर पढ़ी जाए that is known as tele book, ठीक है। चलो पहले एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन को तो हमने कर लिया, एक दूसरी एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन इसी चैप्टर से है, करने की कोशिश करते हैं। आपको इन लाइंस को पढ़ना है और पढ़ के इन क्वेश्चंस का आंसर करना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। Margie even wrote about it that night in her diary. जब मार्गी और टॉमी को ये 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 किताब मिलती है ना, तो मार्गी इतनी एक्साइटेड हो जाती है कि वो अपनी डायरी में इस किताब के बारे में लिखती है। क्या लिखती है? कहती है कि भाई साहब आज टॉमी को एक नया बुक मिला, एक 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 सच्ची बुक मिली, एक सचमुच की बुक मिली। मार्गी ये ये देखकर काफी सरप्राइज थी कि बुक भी होती है क्या, क्योंकि उसने आज तक केवल कंप्यूटर पर बुक्स पढ़ी थी, ठीक है। मार्गी आगे लिखती है कि ये किताब काफी पुरानी है और मेरे दादाजी ने एक बार बताया था कि मेरे दादाजी जब छोटे बच्चे थे तब उनके दादाजी ने उन्हें बताया था कि भाई पहले के जमाने में जो स्टोरीज होती थी वो पेपर पर प्रिंट होकर मिलती थी, मतलब वो किताबों में दी जाती थी। ठीक है, तो मार्गी ने आज तक केवल किताबों के बारे में सुना था, उसे देखा नहीं था, इसलिए पहली बार इस किताब को देखकर मार्गी काफी सरप्राइज हो गई। आगे वो इस बुक के बारे में लिखती है कि जब उन्होंने उस बुक के पन्ने को पलटा ना, तो उस बुक के जो पन्ने थे काफी पुराने थे, क्योंकि वो येलो कलर के हो गए थे और काफी मुड़े हुए थे। ठीक है, इस किताब को देखकर टॉमी और मार्गी दोनों को हंसी छूट जाती है। क्यों? क्योंकि भाई उनके कंप्यूटर में जो वर्ड्स होते थे वो हमेशा मूव करते रहते थे, लेकिन इस बुक में जो वर्ड्स हैं वो फिक्स हैं, वो एक ही जगह स्थित हैं, वो कहीं भी हिल-डुल नहीं रहे हैं। ठीक है, and when they turn back to the pages before it had the same words on it that it had when they read it first time. मतलब मार्गी और टॉमी को ये किताब काफी मजाकिया लगती है। क्यों? क्योंकि जो अक्षर होते थे ना उस वर्ड, उस किताब में जो कुछ भी लिखा है ना, वो अपनी ही जगह पर रहता था। उनके कंप्यूटर में तो ऐसा होता नहीं था। आपको पता है कंप्यूटर में जो वर्ड्स होते हैं वो बदलते रहते हैं, है कि नहीं है? चलो, तो ये रहा हमारा पूरा पैसेज और इस पैसेज से क्वेश्चंस हैं, इनको करने की कोशिश करते हैं। नंबर वन क्वेश्चन पूछ रहा है कि what strange thing did Margie find one day. Margie को कौन सी विचित्र चीज मिलती है? क्या कंप्यूटर मिलता है? नहीं। न्यूज़पेपर मिलता है? नहीं। किताब मिलती है? जी हाँ, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। मार्गी को एक बुक मिलती है और उस बुक के जो वर्ड्स हैं वो फिक्स वर्ड है, मतलब वो बुक के जो वर्ड्स हैं वो बदलते नहीं है, एक बार जो प्रिंट कर दिया गया वो वैसे ही रहते हैं। तो ये बुक देखकर मार्गी काफी सरप्राइज हो गई थी। ठीक है, तो ये तीनों ऑप्शन गलत है और सी वाला हमारा ऑप्शन बिल्कुल सही है। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो आपकी पुरानी बुक होती है वो आपके इलेक्ट्रॉनिक बुक से कैसे अलग है। भाई पुरानी बुक में जो वर्ड्स होते थे ना उसके वर्ड फिक्स होते थे, लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक बुक के वर्ड्स होते हैं वो मूविंग होते हैं, वो हर समय बदलते रहते हैं। ठीक है, तो कौन सा सही होगा? ये देखो, has non moving and fixed words, मतलब जो हमारी पुरानी बुक्स होती थी उनमें जो टेक्स्ट होते थे, उनमें जो वर्ड्स होते थे वो मूव नहीं करते थे, वो फिक्स रहते थे एक जगह पर। तो बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। Now let's move to the third question, which word in the passage means the same as humorous. आपको अगर ह्यूमरस का मतलब पता हो तो ह्यूमरस का मतलब होता है मजाकिया। क्या होता है? मजाकिया। अब आपको चार ऑप्शंस में से वो ऑप्शन चूज करना है जिसका मतलब होता है मजाकिया। रीड, रीड का मतलब तो मजाकिया होता नहीं है। फनी, जी हाँ, फनी का मतलब ही तो मजाकिया होता है ना यार, तो बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ऑफुल का मतलब होता है गंदा, रिंकल्ड का मतलब होता है मुड़ा हुआ, और फनी का मतलब क्या होता है? मजाकिया। तो हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? फनी। ह्यूमरस का सेम वर्ड कौन सा है? फनी। ठीक है, चलो चौथा क्वेश्चन इस पैसेज से करते हैं कि how long ago were the old schools around. मतलब ये जो स्टोरी है ये सौ साल आगे की है, ठीक है। तो अभी सौ साल पीछे अगर तुम जाकर देखोगे तो तुम्हें स्कूल्स मिलेंगे ना, तो सेंचुरीज अगो, ठीक है, सेंचुरीज अगो हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। सेंचुरी का मतलब क्या होता है? सौ साल, हंड्रेड ऑफ ईयर्स, ठीक है। चलो थर्ड क्वेश्चन इसी चैप्टर से अगेन एक लाइन है, इस लाइन को पढ़ते हैं और इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस है। लाइन क्या है? Sure they had a teacher but it was not a regular teacher. Margie पूछती है कि टॉमी मुझे एक बात बताओ, क्या पुराने जमाने के जो बच्चे स्कूल में पढ़ते थे क्या उनके पास टीचर हुआ करते थे क्या? टॉमी कहता है बिल्कुल हुआ करते थे, sure they had a teacher, लेकिन वो टीचर हमारे जैसे टीचर नहीं थे। यहां पर टॉमी जो मैकेनिकल टीचर है, मतलब जो कंप्यूटर वाला टीचर है जो उन्हें पढ़ाता था, उस टीचर की बात कर रहा है। कह रहा है कि पुराने जमाने में जो टीचर होते थे वो इंसान होते थे, वो हमारी तरह रेगुलर टीचर नहीं होते थे। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं। Who does they refer to? इस लाइन में ये जो दे वर्ड यूज हुआ ये किसके लिए यूज हुआ है, थोड़ा फिर से पढ़ो तुम्हें समझ में आ जाएगा। Sure they had a teacher, Tommy कहता है हाँ उनके पास टीचर था। उनके पास मतलब किनके पास? जो पुराने स्कूल के बच्चे थे उनके पास, ठीक है। तो स्टूडेंट्स फ्रॉम ओल्ड स्कूल, ठीक है, समझ में तो आया ना यार। दे किसके लिए यूज हुआ है? जो पुराने जमाने के बच्चे थे उनके पास टीचर था, तो उन्हीं की तो बात हो रही है ना, उन पुराने जमाने के बच्चों की बात हो रही है। तो हमारा इसका डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। Let's move to second question. मैंने अभी आपको बताया, सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई रेगुलर टीचर का मतलब क्या है। रेगुलर टीचर का मतलब वो जो कंप्यूटर वाला टीचर था जो टॉमी और मार्गी को पढ़ाता था, हम उसको मैकेनिकल टीचर भी कहते हैं, ठीक है। फिजिकल टीचर गलत है, teacher who regularly goes to school ये भी गलत है, और नन ऑफ द अबव तो हो ही नहीं सकता। तो मैकेनिकल टीचर हमारा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलो थर्ड की बात करते हैं। थर्ड बोल रहा है कि भाई in above lines mechanical teacher is contrasted with human teacher. आपको ऊपर की लाइन पढ़कर क्या पता चलता है? क्या ऊपर की लाइन में मैकेनिकल टीचर और ह्यूमन टीचर का कंपैरिजन किया गया है? जी बिल्कुल किया गया है। देखो ऊपर की लाइन में क्या लिखा है, ऊपर की लाइन में लिखा है ना कि भाई जो पुराने जमाने के टीचर्स होते थे वो रेगुलर टीचर नहीं होते थे, वो इंसान होते थे। तो इन दोनों में क्या किया गया है? कंपैरिजन किया गया है कि नहीं? कंपैरिजन किया गया है। तो ये लाइन सही हुई या नहीं हुई? बिल्कुल सही हुई, ट्रू हुई, ठीक है। चलो फोर्थ क्वेश्चन इस पर्टिकुलर चैप्टर से कि इस चैप्टर का जो राइटर है वो कौन है? आइसक एसिमोव चैप्टर का नाम और राइटर का नाम आपके लिए बहुत जरूरी है, एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो आपका जो पहला चैप्टर है द फन दे हैड, उसके राइटर कौन है? आइसक एसिमोव, याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। इसी चैप्टर से आखिरी क्वेश्चन है, हु सेड टू हुम, किसने किससे कहा? ये लाइन पढ़ो और बताओ कि इस लाइन को किसने किससे कहा है। Because it's not our kind of school stupid. अब इस लाइन को पढ़कर आपको पता ही चल गया होगा कि इस लाइन को ना टॉमी मार्गी से कह रहा है। कौन? टॉमी मार्गी को समझा रहा है कि स्टूपिड, पागल, जो पुराने जमाने के स्कूल होते थे वो हमारे जैसे स्कूल नहीं होते थे। This is the old kind of school. पुराने जमाने के स्कूल काफी ओल्ड फैशन स्कूल हुआ करते थे और वो स्कूल आज से सौ साल पहले हुआ करते थे, ठीक है। तो ये बात किसने किससे कही है? टॉमी ने मार्गी से कही है, तो टॉमी ने मार्गी से कही है। Okay, now first chapter finish हो गया। Let's move to the second chapter, the sound of music. इस चैप्टर को आपने पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा है। इस चैप्टर में दो पार्ट्स हैं, फर्स्ट पार्ट और second part. First part Evelyn Glennie के बारे में है और दूसरा पार्ट हमारे इंडिया के ही उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के ऊपर है। तो इन दोनों पार्ट से इस पर्टिकुलर चैप्टर के क्वेश्चंस हैं, करते हैं। सबसे पहला एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है आपके एवेलान ग्लैनी वाले चैप्टर से, ठीक है। अगर आपने एवेलान ग्लैनी वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो चैप्टर इसी लाइन से स्टार्ट होता है। इस लाइन को मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूं। Rush hour crowds jostle for position underground train platform, मतलब भाई सुबह का समय था और ट्रेन अंडरग्राउंड प्लेटफॉर्म पर जाकर खड़ी थी और लोग धक्का मुक्की कर रहे थे ट्रेन पर चढ़ने के लिए। वहीं पर एक पतली सी लड़की थी, वो इतनी पतली थी कि भाई उसकी उम्र सत्रह साल की थी, लेकिन वो लगी नहीं रही थी कि सत्रह साल की है, इतनी पतली थी वो लड़की। वो जो गर्ल थी वो काफी एक्साइटेड थी। क्यों एक्साइटेड थी? क्योंकि उसने पहली बार ट्रेन को महसूस किया था। अब ये लड़की कहाँ जा रही थी? ये लड़की प्रेस्टीजियस रॉयल एकेडमी, जो कि म्यूजिक का स्कूल है और लंदन में है, वहां पर म्यूजिक सीखने जा रही थी। और ये लड़की काफी डॉन्टिंग, मतलब काफी डरी हुई थी। क्यों डरी हुई थी? क्योंकि भाई कोई भी, कोई भी लड़का हो लड़की हो, अगर वो किसी गांव से निकलकर, मतलब ये जो एवलान ग्लैनी थी वो स्कॉटलैंड के गांव में रहती थी और वहां से निकलकर वो लंदन जा रही थी, तो भाई पहली बार जा रही थी तो डरना तो बनता है। कोई भी डर जाएगा, तुम भी डर जाओगे। तुम पहली बार स्कूल जा रहे थे तो डरे नहीं थे क्या? झूठ मत बोलना, डरे थे ना? बिल्कुल डरे थे। तो वैसे ही एवलान ग्लैनी भी डर गई थी, ठीक है। अच्छा चलो, इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस को करेंगे। क्या है पहला question? Who is the girl in the above lines? जो ऊपर की लाइन है ना, इस लाइन में कौन सी लड़की के बारे में बात किया गया है? कौन सी लड़की के बारे में बात किया गया है? नैरेटर ना, एवलान ग्लैनी। जी हाँ, बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। एवलान ग्लैनी के बारे में इस ऊपर वाली लाइन में बात की गई है। एवलान ग्लैनी इतनी पतली थी कि वो सत्रह साल से भी छोटी लगती थी, ठीक है। चलो दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, सेकंड क्वेश्चन। अब ये भाई ये जो लड़की है, ये जो एवलान ग्लैनी है, वो कहाँ जा रही थी? वेयर वाज she going? मैंने आपको बताया कि ये रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक जो कि लंदन में है वहां जा रही थी। ये देखो लिखा गया है ना, ये देखो क्या लिखा है, आ, ये देखो, it was first day at prestigious Royal Academy, मतलब ये इस लड़की का पहला दिन था। ये कहाँ जा रही थी? ये यहां पर जा रही थी रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन करते हैं। आपको इस पैसेज से एक ऐसा वर्ड निकालना है जिसका मतलब होता है डरा हुआ या फ्राइटनिंग, ठीक है, डरा हुआ। अब आपको इस पैसेज से वर्ड निकालना है। एक्साइटेड का मतलब क्या होता है? एक्साइटेड का मतलब होता है आप किसी के लिए एक्साइटेड हो, आपको कुछ जानना है। एक्साइटेड का मतलब डरा हुआ तो होता नहीं है, तो ये तो होगा नहीं। डॉन्टिंग मतलब पता ही नहीं है तो यार क्या बताएं, तो इसको छोड़ दो अभी, ठीक है। नर्वस, नर्वस का मतलब क्या होता है? क्या नर्वस का मतलब डरा हुआ होता है? बिल्कुल नहीं, ऑल ऑफ द अबव हो ही नहीं सकता है। तो भाई ऑब्वियसली यही एक ही बचता है, डॉन्टिंग। जी हाँ, मैं आपको बता दूं, डॉन्टिंग गूगल कर लेना, डॉन्टिंग का मतलब होता है डरा हुआ या डरावना, ठीक है। तो फ्राइटनिंग और डॉन्टिंग बिल्कुल सेम वर्ड है। डॉन्टिंग वर्ड कहाँ है इस पैसेज में? मैंने आपको बताया था ना, ये देखो, किसी भी लड़की के लिए काफी डरावना होता है अगर वो गांव से निकलकर लंदन जाए तो, ठीक है। चलो, तो ये क्वेश्चन भी हमने कर लिया, थर्ड क्वेश्चन तो कर ही लिया ब्रो। नाउ क्वेश्चन नंबर टू करेंगे हम इसी चैप्टर से। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि भाई एविलान की मां को सबसे पहले कब पता चला कि एविलान को सुनने में दिक्कत हो रही है? कब पता चला? आठ साल की उम्र में, एट द एज ऑफ एट। कैसे पता चला? आपको इस चैप्टर में पढ़कर एक चीज तो पता चल गई होगी कि एवेलान, उनकी मम्मी, उनके पापा एक पार्टी में गए थे। पार्टी में एवेलान का नाम बुलाया जा रहा था, लेकिन एवेलान सुन नहीं पा रही थी। तो वो कब की बात है? जब एवेलान ग्लैनी आठ साल की थी। तो ये बात हमेशा याद रखना कि एवेलान ग्लैनी के मां को सबसे पहले कब पता चला कि एवेलान को सुनने में दिक्कत हो रही है? जब वो आठ साल की थी। याद रहेगा? बिल्कुल याद रहेगा। चलो थर्ड क्वेश्चन करते हैं इसी चैप्टर से, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन भी एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। इस लाइंस को पढ़ते हैं और इन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करते हैं। लाइन क्या है? Evelyn Glennie loss of hearing had been gradual. कहा जा रहा है कि भाई एवेलान ग्लैनी ना ऐसा नहीं है कि जन्म से बहरी थी और अंधी थी, सॉरी अंधी तो नहीं थी, बहरी थी। ऐसा नहीं है कि एवेलान ग्लैनी जन्म से बहरी थी, वो धीरे धीरे बहरी हो गई, मतलब उन्हें धीरे धीरे सुनाई देना कम पड़ गया। कैसे? Her mother remembers noticing something was wrong when the eight year old Evelyn was waiting to play the piano. मतलब एवेलान ग्लैनी के जो कान का नस था, ठीक है, वो धीरे धीरे खराब हो जाता है, जिसकी वजह से वो बहरी हो जाती हैं। और एवेलान की मां को सबसे पहले जब वो आठ साल की थी तब पता चला कि एवेलान को सुनने में दिक्कत हो रही है। कैसे पता चला? एवेलान का नाम बुलाया जा रहा था पियानो बजाने के लिए, लेकिन जो एवेलान ग्लैनी थी वो सुन ही नहीं पा रही थी, इसलिए इसलिए एवेलान की मां को लगा कि शायद शायद एवेलान ग्लैनी को सुनने में दिक्कत हो रही है, ठीक है। अब इसी लाइन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस है। सबसे पहला कि इजाबेल ग्लैनी कौन थी? ये एवेलान ग्लैनी की कौन थी? मदर थी, ठीक है। ये देखो एवेलान ग्लैनी लॉन, ये देखो यहां पर लिखा गया है कि आ, मां के बारे में ही बात हुई है ना, हर मदर रिमेम्बर्स। तो मां कौन थी? इजाबेल ग्लैनी। इजाबेल ग्लैनी कौन थी? एवेलान की मां थी, ठीक है, याद रहेगा। चलो सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं कि भाई why did Evelyn Glennie not move to play the piano? आपको क्या लगता है जब एवेलान ग्लैनी का नाम बुलाया जा रहा था कि एवेलान आके पियानो बजाओ, पियानो बजाओ, लेकिन एवेलान सुन नहीं पा रही थी, इसके कारण क्या हो सकता है? Because she was busy in doing something else. क्या वो कहीं और बिजी थी? गलत यार, ये हो ही नहीं सकता है।
Because she was not in that party, ये भी गलत है, वो उसी पार्टी में थी। तीसरा, because she had not her name being called, हाँ ये हो सकता है कि शायद एवलान ग्लैनी ने अपना नाम ना सुना हो, ठीक है, क्योंकि उसको सुनने में प्रॉब्लम थी और एवलान ग्लैनी बुलाया तो जा रहा था लेकिन शायद वो अपना नाम ना सुन पा रही हो, इसलिए वो मूव नहीं कर रही थी, वो वहां से हिलडुल नहीं रही थी, ठीक है। चलो थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं कि how did Evelyn lose her hearing, मतलब एवलान की सुनने की क्षमता कैसे चली गई, कैसे वो बहरी हो गई? क्या उनका एक्सीडेंट हुआ था? गलत। क्या वो जन्म से बहरी थी? गलत। क्या वो बहुत तेज आवाज में म्यूजिक सुनती थी इस वजह से वो बहरी बन गई? गलत। क्या होगा? Due to gradual nerve damage, उनके कान की जो नस थी ना वो धीरे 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 खराब हो गई थी, इसकी वजह से उनको सुनाई देना बंद हो गया था, ठीक है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? एवलान बहरी कैसे हुई? उनके नर्व, उनकी जो नसें थी वो डैमेज हो गई थी, ठीक है। चलो फोर्थ पैराग्राफ, यस ये हमारा एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, अगला एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन इस चैप्टर से, द यंग बॉय, अब देखो यहां से अब हम बिस्मिल्लाह खान के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। The young boy took to music early in life. At the age of 3 when his mother took him to maternal uncle house in Banaras, Bismillah was fascinated watching his uncle practice the shehnai. मतलब बिस्मिल्लाह खान के बारे में बताया जा रहा है कि बिस्मिल्लाह खान जब 3 साल के ही थे ना, तो उनकी माँ उनको लेकर उनके मामा के घर बनारस में चली गई थी। अब बिस्मिल्लाह खान जब अपने मामा को शहनाई बजाते हुए देखते थे ना, तो उनको बड़ा मजा आता था, वो बहुत आकर्षित हो जाते थे उनकी तरफ। और धीरे-धीरे बिस्मिल्लाह खान अपने मामा का साथ देने लगे। कैसे साथ देने लगे? बिस्मिल्लाह खान के जो मामा थे ना, अली बख्श, वो विष्णु मंदिर में काम करते थे, उनको वहां पर नौकरी दी गई थी शहनाई बजाने के लिए, ठीक है। अब जब अली बख्श विष्णु टेम्पल जाते थे शहनाई बजाने के लिए, तो होता क्या था, Ali Bux would play the shehnai. अब जो इसके मामा थे अली बख्श, वो आराम से शहनाई बजाते थे और बिस्मिल्लाह खान भी उनके साथ उस मंदिर में जाते थे और आराम से कैप्टिवेटेड होकर, कैप्टिवेटेड होकर मतलब मोहित होकर, फैसिनेटेड होकर वो उस शहनाई को सुनते थे और उन्हें बहुत अच्छा लगता था। ये सब कब की बात है? जब वो 3 साल के थे, ठीक है। तो इस लाइंस को भी हमने पढ़ लिया। अब हम कुछ क्वेश्चंस को करने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला question, where did the young boy spend his life at the age of 3? जब वो 3 साल के थे तो बिस्मिल्लाह खान ने अपना जीवन कहां बिताया? ये देखो लिखा गया है सीधा बनारस में, at maternal uncle house Banaras. जी हाँ, पहला वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। क्या दादाजी के घर गए थे वो? गलत, बिस्मिल्लाह खान के दादाजी थे ही नहीं, ठीक है। क्या वो डुमराव गए थे? गलत, नन ऑफ द अबव भी नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? बनारस, ठीक है, लिखा गया पैसेज में। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये जो बिस्मिल्लाह खान थे, जब ये छोटे बच्चे थे तो ये किस चीज को देखकर आकर्षित हो गए थे? किस चीज को? शहनाई को देखकर, या शहनाई जब उनके मामा बजाते थे उस चीज को देखकर? बोथ ए एंड बी या नन ऑफ द अबव। भाई दोनों, शहनाई और प्रैक्टिस ऑफ शहनाई दोनों को देखकर बिस्मिल्लाह खान को बहुत मजा आता था। ठीक है, तो both A and B is our correct answer. बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की कि भाई अली बख्श जो बिस्मिल्लाह खान के मामा थे, उनका जो नौकरी लगा था वो कहां पर लगा था? Where was Ali Bux employed? कहां पर लगा था? ऑब्वियसली विष्णु टेम्पल। मैंने आपको दिखाया था, अभी हमने पढ़ा ना कि कहां जाते थे अली बख्श। ये देखो, Ali Bux to the Vishnu temple of Banaras where Ali Bux was employed. Ali Bux को नौकरी मिली थी विष्णु टेम्पल में। ठीक है, तो कहां पर अली बख्श को नौकरी मिली थी? विष्णु टेम्पल में। ठीक है, चलो तो भाई ये भी हो गया हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, इसी चैप्टर से पढ़ते हैं और ये भी एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खान वाले चैप्टर का ये पढ़ते हैं। जब हमारा भारत आजाद हुआ था 15 अगस्त 1947 को ना, तो बिस्मिल्लाह खान एक ऐसे पहले भारतीय थे जिन्होंने शहनाई बजाकर भारत को कॉन्ग्रेचुलेशन दिया था कि भाई वाह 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 हमारा देश आजाद हो गया है। बिस्मिल्लाह खान ने 15 अगस्त 1947 को राग कफी, ये एक तरीके का राग होता है, सुर राग होता है ना, सुर ताल, तो उसी तरीके का एक राग होता है राग कफी। राग कफी में इन्होंने बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई बजाई थी कहां पर? लाल किला में। और उसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपना स्पीच भी दिया था और पंडित जवाहरलाल नेहरू का ये स्पीच काफी काफी ज्यादा फेमस है, ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी। आप गूगल करके पढ़ना, आपको मजा आ जाएगा। ठीक है, तो ये तो रही इस लाइंस की बात कि भाई सबसे पहले बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई बजाकर देशवासियों को धन्यवाद दिया कि भाई अपना देश आजाद हो गया है। और उसके बाद हाँ, एक चीज ये भी याद रखना कि उन्होंने कौन सी राग में शहनाई बजाई थी? राग कफी में। उसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपना स्पीच दिया, ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी वाला स्पीच। ठीक है, चलो पहला क्वेश्चन इसी पर्टिकुलर पैराग्राफ से कि how did Bismillah Khan greet the nation. Bismillah Khan ने लोगों को आजादी का धन्यवाद कैसे दिया? बाय कॉन्ग्रेचुलेटिंग नेशन, क्या उन्होंने पूरे देश को धन्यवाद कहा? नहीं, कुछ नहीं कहा उन्होंने। क्या उन्होंने राग सूफी में शहनाई बजाई? नहीं भाई, सूफी में नहीं, राग कफी में। तो ये देखो हमारा सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, by playing raag Kafi with his shehnai. उन्होंने शहनाई से राग कफी बजाकर लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन दिया। ठीक है, अच्छा ये ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी ये किसका फेमस स्पीच है? ऑब्वियसली पंडित जवाहरलाल नेहरू का स्पीच है ये। ठीक है, नेहरू जी ने बहुत ही धमाकेदार स्पीच दी थी यार, ये मैंने पढ़ा, मेरा तो एकदम माइंड ब्लो हो गया। आप भी गूगल करके पढ़ना ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी स्पीच, मजा आ जाएगा। ठीक है, now third question from this particular passage कह रहा है कि आपको इस पैसेज से एक ऐसा वर्ड ढूंढना है जिसका मतलब होता है gathering of person for the purpose of hearing a speaker. किसी को सुनने के लिए अगर लोग इकट्ठा होते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं? इसका मतलब तुम्हें पैसेज से ढूंढना है। चलो ढूंढते हैं, ढूंढते हैं कि भाई लोग जब किसी को सुनने के लिए, ये देखो कहीं पर है क्या, India independent become the first Indian to greet the nation, he poured his heart from the, हाँ ऑडियंस। ऑडियंस का मतलब क्या होता है? ऑडियंस का मतलब सुनने वाला ही तो होता है ना। कोई बोल रहा है और इसको कोई सुन रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम ऑडियंस कहते हैं। ठीक है, तो इसका जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो ऑडियंस होना चाहिए। क्या ऑडियंस है क्या? हाँ बिल्कुल है, बी वाला हमारा ऑप्शन क्या है? ऑडियंस है। तो भाई जिसको लोग सुने उसको हम ऑडियंस कहते हैं। ठीक है, चलो सिक्स्थ क्वेश्चन एंड आखिरी क्वेश्चन इस चैप्टर का।
His first trip abroad was Afghanistan. मतलब बिस्मिल्लाह खान सबसे पहले अपने भारत से बाहर किसी देश में गए थे तो अफगानिस्तान। वहां के जो राजा थे जाहिर शाह, वो वो बिस्मिल्लाह खान की शहनाई बजाने से इतना ज्यादा प्रभावित हो गए कि उन्होंने बिस्मिल्लाह खान को अमूल्य, बहुत ज्यादा महंगा आने वाला पर्सियन कारपेट गिफ्ट में दे दिया और उसके साथ साथ और भी बहुत सारे गिफ्ट उन्होंने बिस्मिल्लाह खान को दिए। ठीक है, अब इस लाइन से भी आपके लिए क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन क्या है कि भाई किस देश में पहली बार बिस्मिल्लाह खान गए थे? अफगानिस्तान में गए थे। ठीक है, What did Zahir Shah present Bismillah Khan? Zahir Shah जो अफगानिस्तान के राजा थे, उन्होंने बिस्मिल्लाह खान को क्या दिया? पर्सियन कारपेट दिया, सोविनर्स दिए, नन ऑफ द अबव या बोथ वन एंड टू। ऑब्वियसली दोनों दिया, ये देखो लिखा गया Persian carpet and other souvenirs, दोनों दिया ना, तो हमारा बोथ ए एंड बी हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। सेकंड का क्या है? Both A and B. Now third question इसी चैप्टर से देखते हैं, इसी एक्सट्रैक्ट से देखते हैं। पूछ रहा है कि आपको पैसेज से एक ऐसा वर्ड ढूंढना है जिसका मतलब होता है मोमेंटा। ठीक है, अब मोमेंटा का मतलब क्या होता है थोड़ा पढ़ते हैं हम। मोमेंटा, मोमेंटा, मोमेंटा का मतलब होता है यार क्षण भर के लिए। कितने? क्षण भर के लिए, मतलब कोई स्पेशल टाइम या कोई एक छोटा सा समय जिसमें कुछ स्पेशल हुआ हो। तो यहां पर क्या होता है? Momenta. Find word from the passage which has the same meaning as momenta. Momenta, momenta, momenta. Momenta का मतलब होता है याद, किसी की याद में दिए जाने वाली चीज को हम मोमेंटा कहते हैं। ठीक है, तो याद में इसको हम सोवेनर्स कहते हैं। ठीक है, मोमेंटा का जो सेम वर्ड है वो है हमारा सोवेनर्स। मोमेंटा का मतलब किसी की याद में दिए जाने वाला कोई चीज, और सोवेनर्स का मतलब भी होता है किसी की याद में दिए जाने वाला कोई चीज। ठीक है, सेवन क्वेश्चन इस चैप्टर को, who is the writer of the chapter Evelyn Glennie listens to music without hearing it. इस चैप्टर को लिखने वाला कौन है? एवलान ग्लेनी का जो चैप्टर है, इस चैप्टर को किसने लिखा है? तो मैं आपको बता दूं कि जो एवलान ग्लेनी वाला चैप्टर है ना, इसको डेबरा कॉली ने लिखा था। किसने लिखा था? डेबरा कॉली ने। रस्किन बॉन्ड ने नहीं लिखा था, कैथरीन मैन्सफील्ड में भी नहीं लिखा था, वैकॉम मोहम्मद बशीर भी नहीं, डेबोरा कॉली हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। एवलान ग्लेनी चैप्टर को किसने लिखा? डेबोरा कॉली ने लिखा। Now we will move to third chapter, the little girl. ये भी आपकी बिहाइव का ही चैप्टर है और हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। हमें इन लाइंस को पढ़ना है और कुछ क्वेश्चंस के आंसर करना है। चलो लाइंस को पढ़ते हैं। इस चैप्टर को आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है, केजिया के बारे में ये चैप्टर है। चैप्टर स्टार्ट होता है on Sunday afternoon grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. मतलब जो केजिया की दादी माँ थी ना, अब केजिया अपने पापा मम्मी की इतना ज्यादा क्लोज नहीं थी, इसलिए केजिया की जो दादी थी वो केजिया को हर संडे के दोपहर को नीचे ड्राइंग रूम में भेजती थी ताकि वो अपनी मम्मी पापा से बात कर सके। और जब केजिया अपनी मम्मी पापा से बात करेगी तो ऑब्वियसली वो अपने फादर और मदर के क्लोज जाएगी। ये सोचकर दादी उसे रोज संडे को नीचे भेज देती थी।
लेकिन जो छोटी बच्ची थी केजिया, जब वो नीचे ड्राइंग रूम में जाती थी तो वो क्या देखती थी? वो देखती थी कि उसकी जो माँ है वो कुछ ना कुछ पढ़ रही होती थी और उसके जो पापा हैं वो क्या कर रहे होते हैं, father stretched out on the sofa. उसके जो पापा हैं वो सोफा पे लेटे हुए होते थे, उनके चेहरे पर रुमाल होता था और उनका जो पैर होता था वो तकिए पर, एक मुलायम से तकिए पर होता था और वो आराम से सो रहे होते थे। तो ये था हमारे पूरे पैराग्राफ में कि भाई केजिया की दादी माँ संडे के दोपहर को केजिया को अपने पापा मम्मी से बात करने के लिए भेजती थी ड्राइंग रूम में। लेकिन जब केजिया ड्राइंग रूम में पहुंचती थी तो वो देखती थी कि उसके पापा मम्मी दोनों बिजी हैं, पापा सो रहे होते हैं और उसकी मम्मी पढ़ रही होती है। चलो पहला क्वेश्चन इसी पैसेज से है कि भाई why did the grandmother sent her down on Sunday? Kezia की दादी माँ हर संडे के दोपहर को केजिया को नीचे क्यों भेजती थी? खेलने के लिए, अपने पापा और मम्मी के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए, खाने के लिए या चर्च जाने के लिए? तीनों तो होगा नहीं, ऑब्वियसली अपने पापा और मम्मी के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए भेजती थी। तो हमारा बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड क्वेश्चन हमसे कहता है कि what did she notice about her parents? मतलब केजिया जब ड्राइंग रूम में जाती थी तो वो अपने पेरेंट्स को क्या करते हुए देखती थी? उसके पेरेंट्स क्या कर रहे होते हैं? क्या उसके पेरेंट्स आपस में बिजी रहते थे? क्या उसके पेरेंट्स लंच कर रहे होते थे? क्या उसके पेरेंट्स गार्डन में बैठे हुए होते थे या एक दूसरे से लड़ रहे होते थे? नहीं, एक दूसरे से लड़ाई तो नहीं करते थे वो, वो गार्डन में भी नहीं रहते थे और ना ही वो खाना खाते थे। उनके पापा सोते थे और उनकी मम्मी पढ़ती थी, मतलब वो दोनों अपने में ही बिजी रहते थे। तो हमारा सेकंड वाले का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? बिजी इन देमसेल्व्स। ठीक है, चलो थर्ड क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई आपको पैसे से एक ऐसा एडवर्ब ढूंढना है। एडवर्ब क्या होता है? जो वर्ब या एडजेक्टिव की क्वालिटी बताए उसे हम एडवर्ब कहते हैं। बोल रहा है आपको पैसेज में से एक ऐसा एडवर्ब ढूंढना है जिसका मतलब होता है अनडिस्टर्ब्ड। अनडिस्टर्ब्ड का मतलब होता है अकेला या शांति से रहना, इसको हम बोलते हैं अनडिस्टर्ब्ड। ठीक है, अब आपको पैसेज से वर्ड ढूंढना है, क्या एनेक्सियसली, नाइसली, जॉयफुली और साउंडली में से कौन सा वर्ड पैसेज में यूज हुआ है ये देख लो, आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो अगर आप पैसेज पढ़ोगे, ये ऊपर वाला पैसेज पढ़ोगे ना ये, तो न इसमें एनेक्सियसली न तो इसमें नाइसली, इन सब वर्ड का यूज ही नहीं हुआ है। कौन से वर्ड का यूज हुआ है? केवल एक वर्ड, और वो है साउंडली। ठीक है, आप लास्ट लाइन में देखो एक वर्ड यूज हुआ है ना, साउंडली, ये देखो स्लीपिंग साउंडली। साउंडली का मतलब क्या होता है? साउंडली का मतलब होता है शांति से सोना या अनडिस्टर्ब्ड सोना। ठीक है, तो साउंडली हमारा अनडिस्टर्ब्ड होता है। ठीक है, नाउ फोर्थ क्वेश्चन कि भाई केजिया को अपने पापा मम्मी से बात करने के लिए क्यों भेजा जाता था? ताकि उसके पापा उसके क्लोज आ पाए, ताकि उसके पापा उसे स्टोरी सुना पाए या उसे पैसे दे पाए, या केजिया को थोड़ा शांत कर पाए। किस लिए केजिया जाती थी? ऑब्वियसली अपने पापा मम्मी के वो क्लोज जाना चाहती थी, क्योंकि केजिया अपने पापा से बहुत डरती थी। ठीक है, इसलिए वो सोचती थी कि मैं कुछ बात करूंगी पापा से तो मैं क्लोज आ जाऊंगी उनके। तो हमारा ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही था। चलो हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की इसी चैप्टर से। सेकंड क्वेश्चन भी हमारा एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या है?
Laboriously with a double cotton the little girl stitched three sides. अब ये जो पैराग्राफ है ये तब का है जब केजिया जो ना अपने पापा को पिन कुशन गिफ्ट करना चाहती थी। पिन कुशन क्या है? तकिया होता है एक तरीके का, ठीक है। तो जो केजिया थी ना उसने कॉटन कपड़े का यूज करके तकिया के तीन साइड तो सिल दिए, लेकिन अब उसको ये दिक्कत थी कि भाई इस तकिए में भरा क्या जाए। अब ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था उसके सामने। वो पहली बार कोई तकिया बना रही थी और उस तकिए में क्या भरना है उसे पता नहीं था। उसकी दादी माँ गार्डन में थी और इसी वजह से केजिया इधर उधर रूम में जाती है और रूम में जाते जाते वो अपने माँ के बेडरूम में पहुंचती है और ये खोजती है कि क्या कुछ टुकड़े मिल जाएंगे क्या उसे उस तकिए में भरने के लिए, ठीक है। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कि भाई वो केजिया जो थी, द लिटिल गर्ल जो थी, वो अपने पापा के लिए क्या बना रही थी? क्या वो अपने पापा के लिए स्कार्फ बना रही थी, मखमल का ड्रेस बना रही थी या पिन कुशन बना रही थी? ऑब्वियसली पिन कुशन बना रही थी वो अपने पापा के लिए, एक तकिया बना रही थी ताकि वो अपने पापा को खुश कर सके, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन भी हमने कर लिया। नाउ सेकंड क्वेश्चन का सेकंड वाला देखते हैं। What was the question in front of Kezia while preparing pin cushion? जब केजिया पिन कुशन बना रही थी, जब उसने तीन साइड सिल दिए तो उसके सामने कौन सा बड़ा दिक्कत आया? क्या अ, केजिया उस तकिए को सिल नहीं पा रही थी? नहीं, ये तो दिक्कत नहीं थी। उस तकिए के अंदर क्या भरा जाए, क्या ये दिक्कत थी? बिल्कुल यही तो दिक्कत थी ना यार। केजिया को ये पता ही नहीं चल रहा था कि इस तकिए में वो क्या भरे। उसकी दादी गार्डन में थी इसलिए वो पूछ भी नहीं सकती थी, ठीक है। तो बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। केजिया को ये समझ में नहीं आ रहा था कि केजिया उस तकिए के अंदर क्या फिलअप करे, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं कि why did she go inside in her mother room. अब ये जो केजिया है वो अपने माँ के रूम में क्यों गई? ताकि उसे कुछ मिल जाए तकिए के अंदर भरने के लिए, ठीक है। क्या वो अपने माँ की एडवाइस लेने गई थी? नहीं। क्या वो आ, कुछ कॉटन कपड़े लेने गई थी? नहीं। क्या वो कुछ टुकड़े लेने गई थी जिसको वो तकिए में भर सके? जी हाँ बिल्कुल, सी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा इसका कि भाई केजिया अपनी माँ के रूम में क्यों गई थी? ताकि उसे कुछ टुकड़े मिल सकें उस तकिए में भरने के लिए, ठीक है। चलो फोर्थ क्वेश्चन इसी पैसेज से क्या है ये? फोर्थ क्वेश्चन बोल रहा है कि आपको इस पैसेज से स्टेड, स्टेड वर्ड का अपोजिट ढूंढना है। स्टेड का मतलब होता है रुका हुआ। स्टेट का मतलब क्या होता है? स्टेट का मतलब होता है भाई रुका हुआ। आपको इन चारों में से ये ढूंढना है कि रुका हुआ किसका मतलब है। रुका हुआ इसका अपोजिट ढूंढना है हमें, तो रुका हुआ का मतलब होता है चलता हुआ, ठीक है। रुका हुआ का अपोजिट क्या होगा? चलता हुआ। अब स्क्रैप्स का मतलब होता है टुकड़ा, तो ये तो होगा नहीं। लैबरोसली का मतलब होता है काफी मेहनत से, तो इसका मतलब भी नहीं होगा चलता हुआ। स्टिच्ड का मतलब होता है सिला हुआ, इसका मतलब भी नहीं है चलता हुआ। तो एक ही ऑप्शन बचता है हमारा वॉन्डर्ड, और यस वॉन्डर्ड का मतलब होता है इधर उधर घूमना या इधर उधर चलना। तो स्टेड वर्ड का जो एंटोनिम है वो क्या है? वॉन्डर्ड है, ठीक है। Third question from this particular chapter, again हमारे पास क्या है, एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। इस लाइंस को पढ़ते हैं और क्वेश्चन की आंसर करते हैं।
अब देखो, जिस रात केजिया के पापा का जो स्पीच था वो खो गया था, उस रात घर में काफी हल्ला गुल्ला हो रहा था। यू एंड क्राई का मतलब होता है काफी शोरगुल हो रहा था। क्यों हो रहा था? क्योंकि केजिया के पापा का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच था। वो स्पीच पोर्ट अथॉरिटी के लिए था। पोर्ट अथॉरिटी एक आ, सरकारी आप कह सकते हो दफ्तर होता है अमेरिका में, और वहां के लिए उसके पापा ने स्पीच तैयार किया था और वो स्पीच गायब हो गई थी। इस वजह से घर में काफी शोरगुल हो रहा था। पूरा रूम सर्च किया जा रहा था, नौकरों से प्रश्न पूछे जा रहे थे कि भाई क्या तुमने कहीं कुछ देखा है, कोई स्पीच देखी है? और उसके बाद आखिरकार केजिया की माँ केजिया के रूम में जाती है। अब आपको ये बताना है, इन क्वेश्चंस का आंसर करना है। किन क्वेश्चंस का? पहला क्वेश्चन है कि भाई यू एंड क्राई का मतलब क्या होता है? What was there hue and cry in the house? Hue and cry का मतलब होता है काफी शोरगुल होना, ठीक है। अच्छा नहीं, क्वेश्चन में पूछ रहा है why was there hue and cry, मतलब घर में इतना शोरगुल क्यों हो रहा था? क्या घर में चोर घुस आए थे? क्या पड़ोसी लड़ रहे थे इसलिए घर में शोरगुल हो रहा था? क्या पापा की इंपॉर्टेंट स्पीच गायब हो गई थी इसलिए शोरगुल हो रहा था? बिल्कुल हाँ, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है कि भाई केजिया के जो पापा थे उनकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच थी, वो गायब हो गई थी, इसलिए घर में काफी यू एंड क्राई था, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि आपको यू एंड क्राई का मतलब पता है क्या? यू एंड क्राई का मतलब क्या होता है? यू एंड क्राई का मतलब होता है शोरगुल, ठीक है, लाउड नॉइज, बहुत ज्यादा जब आवाज आती है तो उसको हम कहते हैं यू एंड क्राई, ठीक है। तो लाउड नॉइज हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। लेट्स मूव टू द इसी पैराग्राफ का तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई केजिया की माँ केजिया के रूम में क्यों आई? जब केजिया की माँ मतलब केजिया के फादर की जब स्पीच ढूंढी जा रही थी तो केजिया की माँ आखिरकार केजिया के रूम में पहुंचती हैं। क्यों पहुंचती हैं? ताकि वो पापा के पेपर को सर्च कर सकें, गलत। ताकि वो केजिया से पूछ सके कि क्या तुमने पापा के पेपर को देखा है। केजिया को डांटने के लिए आई थी या केजिया को खाना देने के लिए आई थी? तो भाई डांटना और खाने देने के लिए तो आई नहीं थी, तो ये दोनों गलत होगा। और वो केजिया के रूम में पापा की स्पीच भी सर्च करने नहीं आई थी। वो किस लिए आई थी? वो केजिया से पूछने आई थी कि क्या तुमने कहीं पापा की स्पीच देखी है। तो सेकंड वाला हमारा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। लेट्स मूव टू इसी पैसेज का चौथा question, what all was done to find out the paper, मतलब पापा के स्पीच को ढूंढने के लिए क्या क्या किया गया। नौकरों से पूछा गया, बिल्कुल। रूम्स ढूंढे गए, बिल्कुल हाँ ये भी किया गया। केजिया से भी पूछा गया, हाँ ये भी किया गया। तो all of the above, sorry ये ऑप्शन गलत है, यहां पर होना चाहिए ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा डी वाला, कि भाई ये तीनों काम किया गया था जब केजिया के पापा के पेपर को ढूंढा जा रहा था। तो नौकरों से भी पूछा गया था, रूम भी ढूंढे गए थे और केजिया से भी पूछा गया था। तो ये तीनों काम हुआ था, इसलिए ऑल ऑफ द अबव हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसी चैप्टर का चौथा क्वेश्चन है कि भाई Kezia was beaten up with a ruler by her father because, मतलब केजिया को उसके पापा एक लोहे की छड़ी से मारते हैं। क्यों मारते हैं?
आ, क्या केजिया एग्जाम में फेल हो गई थी? नहीं, गलत बात है। क्या केजिया अकेले सोने से मना कर रही थी? नहीं, इसकी वजह से भी नहीं मारा था। क्या केजिया को आइसक्रीम पार्लर जाना था, इस वजह से? नहीं। तो ये तीनों गलत है हमारा। और सही क्या है चौथा वाला कि भाई she torn down the papers of the father speech. Kezia ने क्या किया था ना, पापा की स्पीच को फाड़ के तकिए में भर दिया था, इस वजह से पापा ने उसको रूलर यानी छड़ी से मारा था। ठीक है, चलो पांचवा क्वेश्चन इसी चैप्टर से कि भाई केजिया के सपने में क्या आता था। केजिया एक सपना देखती थी ना डरावना, तो वो कौन सा सपना था? क्या कोई राक्षस आता था चाकू लेकर? नहीं, राक्षस नहीं आता था। क्या कोई बूचर यानी कसाई वो चाकू और रस्सी लेकर आता था? हाँ, यही सपना आता था। अगर आपने इस चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि भाई केजिया के सपने में क्या आता था, एक कसाई आता था जो चाकू और रस्सी लेकर उसके पास हंसते हुए आता था। ठीक है, तो बी वाला हमारा करेक्ट ऑप्शन है कि भाई केजिया को कौन सा सपना आता था, ये बूचर वाला सपना। बूचर जिसमें लिखा हो समझ लो वही करेक्ट आंसर है। बूचर का मतलब कसाई होता है। ठीक है, sixth question from this particular chapter, why was Kezia left at home alone with her cook. मतलब एक दिन की बात है जब चैप्टर एंड हो रहा था तो हमने पढ़ा होगा कि भाई केजिया अपने घर में केवल अकेली थी, केवल उसके पापा थे और वो कुक था। कुक मतलब जो उनके यहाँ खाना बनाने वाला था, केवल यही था। क्यों? उसकी दादी और उसकी माँ कहाँ गई थी? क्या उसकी दादी और उसकी माँ मछली मारने गई थी, फिशिंग करने गई थी? क्या उसकी दादी और उसकी माँ हॉस्पिटल गई थी? क्या वो लोग गांव गए थे या फैमिली फंक्शन में गए थे? हॉस्पिटल गए थे, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। जी हाँ, मदर को दिखाने के लिए, केजिया के माँ को दिखाने के लिए केजिया की माँ और दादी माँ दोनों हॉस्पिटल गए थे। ठीक है, तो हमारा बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। सेवेंथ ऑप्शन पर चलते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन पर चलते हैं कि भाई इस चैप्टर द लिटिल गर्ल का राइटर कौन है? पहले चैप्टर का राइटर कौन है? मैंने आपको बताया था आइसक एसिमोव। दूसरा चैप्टर एवेलान ग्लैनी वाले का राइटर कौन है? कौन था? डेबोरा कॉली। और द लिटिल गर्ल जो तीसरा चैप्टर है इसके जो राइटर है कौन है? कैथरीन मैन्सफील्ड। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। तो इस तरीके से हमने थर्ड चैप्टर को भी कर लिया। ना अब हम आपकी लिटरेचर की मेन बुक बिहाइव से चैप्टर नंबर फोर पढ़ने वाले हैं। ये chapter a truly beautiful mind Albert Einstein के ऊपर है। आपने इस चैप्टर को पढ़ा होगा। चलो इस चैप्टर से ही कुछ क्वेश्चंस हैं, देखते हैं और करते हैं और ये पता लगाते हैं कि आपने कितना पढ़ा है। देखो यार, आपके एग्जाम में ना हर चैप्टर से एक ही दो क्वेश्चंस आने वाले हैं, लेकिन जो ये क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं ना, ये मेन क्वेश्चंस है, कोर क्वेश्चंस है, इनको आपको जानना बहुत जरूरी है। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पहला क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि आइंस्टीन को ब्रदर बोरिंग कह के कौन बुलाता था? कौन बुलाता था? आइंस्टीन की माँ? नहीं यार, माँ तो कभी बुला ही नहीं सकती है। आइंस्टीन के हेडमास्टर, क्लासमेट या प्लेमेट्स, कौन कहकर इनको ब्रदर बोरिंग बुलाता था? Yes, correct option is Einstein's playmates. Einstein जिनके साथ खेलने जाते थे ना, तो उनको समझ में ही नहीं आता था कि वो बाकी बच्चों के साथ क्या करें, इसलिए बाकी बच्चे उन्हें ब्रदर बोरिंग बुलाते थे। इसलिए भाई जो आइंस्टीन थे ना, वो ज्यादातर समय अकेले ही खेला करते थे, उनको दूसरे बच्चों में कोई इंटरेस्ट ही नहीं था। चलो दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि अल्बर्ट आइंस्टीन कब पैदा हुए थे, कौन सी डेट को पैदा हुए थे?
आप लोगों को पता होगा यार, ये आपके चैप्टर की पहली लाइन है। 14 मार्च 1879 को हमारे इस महान वैज्ञानिक का जन्म हुआ था, ठीक है, याद रहेगा। अल्बर्ट आइंस्टीन मतलब 14 मार्च, अल्बर्ट आइंस्टीन मतलब 14 मार्च 1879, ठीक है। चलो थर्ड क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? थर्ड क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई where did Einstein's family move when Albert Einstein was just 15 months old. मतलब अल्बर्ट आइंस्टीन जब 15 महीने के थे तो उनकी फैमिली किस शहर में रहने चली गई? कौन से शहर में गई थी? स्विट्जरलैंड में, मुनीक में, जूरिक में या बर्न में? तो मैं आपको बता दूं कि जी हाँ, जर्मनी का एक शहर था मुनीक, वहां पर अल्बर्ट आइंस्टीन का पूरा परिवार जब अल्बर्ट आइंस्टीन केवल 15 महीने के थे तब रहने चला गया था, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? फोर्थ क्वेश्चन पूछ रहा है कि whom did Einstein call clever creature. Einstein ने ना अपने एक दोस्त का नाम रखा था क्लेवर क्रिएचर। वो दोस्त कौन थी? क्या उसकी माँ थी? नहीं, माँ तो दोस्त हो ही नहीं सकती है। क्या उसकी हेडमास्टर थी? नहीं। मिलेवा मैरिक थी। जी हाँ, मिलेवा मैरिक ये आइंस्टीन के साथ ना जूरिक में, कहां पर? यूनिवर्सिटी ऑफ जूरिक में साथ में पढ़ती थी और आइंस्टीन को ये लड़की काफी पसंद थी। बाद में आइंस्टीन ने इससे शादी भी कर ली, इसलिए वो उस लड़की को क्लेवर क्रिएचर बुलाते थे, ठीक है, मतलब बिल्कुल आइंस्टीन जैसी थी ये। नाउ पांचवा क्वेश्चन कि the bureau of theoretical physics is the name given to Einstein's what. मतलब आइंस्टीन ना एक चीज को क्या कहकर बुलाते थे? वो कहते थे ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स। वो किस चीज को कहते थे ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स? क्या जो उनका लैब था, जिस लैब में वो, अ, अपने रिसर्च करते थे, क्या उस लैब को ये कहते थे? क्या अपनी ड्रॉयर को, जिस ड्रॉयर पर बैठकर, जिस टेबल पर बैठकर वो काम करते थे, क्या उसको वो कहते थे? क्या अपने मैग्नीफाइंग ग्लासेस, मतलब जो उनका लेंस था, क्या उसे वो कहते थे? नन ऑफ द अबव। तो मैं आपको बता दूं, जी हाँ, उनका जो ड्रॉयर था, ड्रावर, जिस टेबल पर वो बैठकर काम करते थे ना, वो मजाक मजाक में अपने टेबल को एक नाम दे दिया था उन्होंने। क्या कहा था? ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स, ठीक है। ये इतना हार्ड नाम अल्बर्ट आइंस्टीन ही दे सकते हैं, हम लोग क्या देते हैं? कल्लू मल्लू, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है कि भाई मास और एनर्जी के बीच में एक रिलेशन है, उस रिलेशन का फॉर्मूला कौन सा है? क्या m equal to E, m is greater than E, या E equal to M C square, या M C equal to E? मैं आपको बता दूं, यही तो है आइंस्टीन की सबसे फेमस इक्वेशन, जिसको हम कहते हैं, अ, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। क्या कहते हैं हम इसको? Theory of relativity. पता है आइंस्टीन ने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को समझाने के लिए क्या कहा था? आइंस्टीन ने कहा था कि भाई अगर तुम एक हॉट लड़की के साथ दो घंटे भी बैठ जाओ ना, तुम्हें लगता है कि दो ही मिनट हुआ है अभी तो, लेकिन अगर तुम किसी हॉट तवे पर बैठ जाओ, किसी हॉट चूल्हे पर बैठ जाओ ना, तो तुम्हें दो मिनट भी दो घंटे के समान लगेगा। This is called theory of relativity, ठीक है। इसका करेक्ट ऑप्शन था इक्वल टू एम सी स्क्वायर। ये एक ऐसा इक्वेशन है जो काफी फेमस था और इसे अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था, ठीक है, इक्वल टू एम सी स्क्वायर। इससे हम मास और एनर्जी के रिलेशन बताते हैं। गॉट इट, समझ में आया? Now seventh question, seventh question इस चैप्टर का कि भाई who said these words, she is a book like you.
चैप्टर में एक लाइन है, she is a book like you. अब इस लाइन को किसने कहा है? क्या अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा है, अल्बर्ट आइंस्टीन की पत्नी मिलेवा मैरिक ने कहा है, या अल्बर्ट आइंस्टीन के हेडमास्टर या उनकी मां ने? किसने कहा है ये? देखो, जब अल्बर्ट आइंस्टीन ने सबसे पहली बार अपनी मां को मिलेवा के बारे में बताया तो उनकी मां ने क्या कहा पता है? उनकी मां ने कहा कि इस लड़की से तुम्हारी शादी नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि ये तुम्हारी तरह ही पूरी किताब है। मतलब अल्बर्ट आइंस्टीन भी पागल, मिलेवा मैरिक भी पागल। ठीक है, चलो नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन को करते हैं। In which year did Einstein general theory of relativity was published? मैं आपको बता दूं, आइंस्टीन ने सबसे पहले थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी निकाला, उसके बाद उन्होंने जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी निकाला। ये कब निकाला था? ये 1915 में। ठीक है, चलो याद रहेगा, आइंस्टीन का जो जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी था वो 1915 में आया था। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। Now we will do ninth question, और ये जो क्वेश्चन है ना वो इसी चैप्टर की एक लाइन से है। आपको याद होगा कि भाई हमारे जो आइंस्टीन साहब थे ना वो अमेरिका के प्रेसिडेंट को एक लेटर लिखते हैं। क्या लिखते हैं? लेटर लिखते हैं, और उसमें बताते हैं कि जो एटम बॉम्ब है ना, अगर वो किसी एयरपोर्ट पर गिरा दिया जाए तो वो एयरपोर्ट के साथ-साथ उसके अगल-बगल के जगह को भी तबाह कर देगा, इतना खतरनाक है एटम बम। ठीक है, अब आपको इस लाइन को सपोर्ट करना है, मतलब आपको ये बताना है कि एटम बम कहां पर गिराया गया था अल्बर्ट आइंस्टीन के इस लेटर के बाद। मैं आपको बता दूं, अल्बर्ट आइंस्टीन ने 1939 में ये लेटर लिखा था। ठीक है, और हिरोशिमा और नागासाकी का जो अटैक हुआ था वो 1945 में हुआ था। तो हमारा इस लाइन को सपोर्ट करने के लिए करेक्ट ऑप्शन होगा हिरोशिमा एंड नागासाकी। मतलब आप समझ गए कि नहीं? मतलब ये था कि भाई अल्बर्ट आइंस्टीन ने 1939 में अमेरिकन प्रेसिडेंट को पत्र लिखा कि भाई अगर एटम बम संभाल कर प्रयोग नहीं करोगे तो वो काफी नुकसान दे सकता है। अमेरिकन प्रेसिडेंट ने इसको हल्के में ले लिया और अमेरिका ने 1945 में जापान के ऊपर एटम बम गिरा दिया, जिससे जापान के लोग आज भी विकलांग पैदा होते हैं। इतना खतरनाक था एटम बम। ठीक है, तो इस लाइन को सपोर्ट करने के लिए कौन सा अटैक था? हिरोशिमा और नागासाकी का अटैक। पोखरन तो हमारे इंडिया में हुआ था, इंडिया से तो कुछ लेना देना ही नहीं है अल्बर्ट आइंस्टीन का। ठीक है, मोब वायलेंस इन यूएसए नहीं, ये भी नहीं था, यहाँ पर बॉम्ब नहीं गिराया गया था, नन ऑफ द अबव तो है ही नहीं। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, Hiroshima and Nagasaki. Now tenth question from this particular chapter कि भाई आइंस्टीन जब मरे, व्हेन आइंस्टीन डाइड, वो कितने साल के थे? कितने साल के थे जब उनका मृत्यु हो गया? मैं आपको बता दूं कि 1879 में वो पैदा हुए थे और 1955 को वो मर गए, मतलब टोटल 76 साल, 76 इयर्स के थे वो, तब उनकी मौत हो गई थी। So this is all about a truly beautiful mind. अब हम चैप्टर नंबर 6 यानी आपकी बिहाइव का प्रोज से आखिरी चैप्टर माय चाइल्डहुड। ये चैप्टर आपके एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में आपने जरूर पढ़ा होगा। ये पूरा चैप्टर ना विंग्स ऑफ फायर नाम के ऑटोबायोग्राफी से लिया गया है। विंग्स ऑफ फायर ये एपीजे अब्दुल कलाम की ही खुद की ऑटोबायोग्राफी है, उसी बुक से ये चैप्टर लिया गया है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि dash is the father of APJ Abdul Kalam. मतलब भाई साहब कि एपीजे अब्दुल कलाम के पापा कौन थे, फादर कौन था। देखो इनके नाम में ही इनके फादर नेम को छुपा हुआ है, APJ, J for जैनुलब्दीन। याद रहेगा, J for Jainulabdeen is the father of APJ Abdul Kalam. दूसरा question, my austere father used to avoid all inessential comfort and luxuries. इस चैप्टर में ना एपीजे अब्दुल कलाम बताते हैं कि जो मेरे सख्त सिंपल मतलब एकदम साधारण जीवन व्यतीत करने वाले जो मेरे फादर है ना, वो फालतू के जो कंफर्ट सुख सुविधाएं होती थी उसको अवॉइड करते थे, उसको नहीं लेते थे। अब इस लाइन में ऑस्टर का मतलब क्या है? ऑस्टर फादर, ऑस्टर फादर का मतलब होता है एकदम सीधा साधा। स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट का मतलब होता है भाई एकदम आप ऐसे समझ सकते हो कि बहुत कड़क, बहुत ज्यादा सख्त इंसान। और सेवर का मतलब भी होता है बहुत ज्यादा जिद्दी टाइप का। तो इन तीनों क्वालिटीज एपीजे अब्दुल कलाम के फादर के अंदर थी। तो भैया ऑस्टर का मतलब क्या होता है? सिंपल, स्ट्रिक्ट और सेवर। आपके इस चैप्टर में आपका जो इस चैप्टर का दूसरा पेज है उसमें इस ऑस्टर की मीनिंग लिखी हुई है, सिंपल, स्ट्रिक्ट और सेवर। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। Now let's move to the third question. बोला है कि भाई जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चालू हुआ उन्नीस सौ उनतालीस, 1939 में आपको पता होगा कि सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गया था, तो अब्दुल कलाम कितने साल के थे जब ये सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ? तो कितने साल के थे बताओ फटाफट? 6 साल के, 7 साल के, 8 साल के या 10 साल के? बिल्कुल 8 साल के थे, क्योंकि तभी उन्हें एक नौकरी मिली थी न्यूज़पेपर को पकड़ने की। ठीक है, चलती हुई ट्रेन से कोई न्यूज़पेपर फेंकता था उसे ये पकड़ लेते थे। तो 8 साल के थे ये जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। Let's move to the fourth question. What was the first casualty in Rameswaram due to second world war? बोल रहा है कि भाई पूरे देश दुनिया में तो इधर उधर उथल पुथल मची हुई हुई थी, लेकिन रामेश्वरम में जहां एपीजे अब्दुल कलाम रहते थे वहां पर सेकेंड वर्ल्ड वॉर से सबसे पहला नुकसान क्या हुआ? क्या हवाई यात्रा बंद कर दी गई, मतलब एरोप्लेन बंद कर दिया गया, या ट्रेन बंद कर दिया गया, या रामेश्वरम में इमरजेंसी लगा दी गई, या ऑल ऑफ द एबव? तो आपने इस चैप्टर को पढ़ा है कि भाई ट्रेन हॉल्ट वाज सस्पेंडेड, मतलब रामेश्वरम और धनुषकोडी के बीच में चलती हुई ट्रेन से पेपर फेंका जाता था और ये हमारे एपीजे अब्दुल कलाम इस पेपर को कैच करते थे, पकड़ लेते थे। क्यों? क्योंकि रामेश्वरम में ट्रेन रुकना बंद हो गई थी और यही कैजुअलिटी हुई थी, यही नुकसान हुआ था रामेश्वरम वालों को। ठीक है, समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया होगा। Let's move to the fifth question. बोल रहा है कि भाई एपीजे अब्दुल कलाम ने अपने पापा से क्या सीखा था? What did Abdul Kalam inherited from his father? अपने फादर से कौन सी क्वालिटी सीखी थी अब्दुल कलाम ने? क्या भगवान पर विश्वास करना, दयालु या किसी के प्रति लॉयल रहना, समर्पित रहना, या ईमानदारी और सेल्फ डिसिप्लिन? क्या सीखा था उन्होंने अपने फादर से? तो मैं आपको बता दूं, जी हाँ, फेथ इन गॉडनेस उन्होंने अपने मदर से सीखा था। भगवान में विश्वास करना एपीजे अब्दुल कलाम ने अपनी मां से सीखा था, और ईमानदारी और सेल्फ डिसिप्लिन वो उन्होंने अपने फादर से सीखा था। ठीक है, तो यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन तैयार हो गए। अगर यहाँ पर फादर की जगह मदर होता तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होता? फेथ इन गॉडनेस। ठीक है, चलो let's move to the sixth question. Sixth question हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है, आपसे पूछ रहा है who was the son of high priest of Rameswaram temple. मतलब जो रामेश्वरम मंदिर था वहां पर जो पुजारी थे, जो मुख्य पुजारी थे, उनके बेटे का नाम क्या था? मैंने आपको बता दूं कि एपीजे अब्दुल कलाम उनके बेटे के साथ ही पढ़ते थे, ठीक है। तो देखो यार, जो रामेश्वरम मंदिर के मुख्य पुजारी थे उनका नाम था लक्ष्मणा शास्त्री। क्या नाम था? लक्ष्मणा शास्त्री इनका नाम था। और इन्हीं का बेटा था जो एपीजे अब्दुल कलाम का दोस्त था, वो कौन था? ये हमारा रामानधा शास्त्री, ठीक है। एपीजे अब्दुल कलाम के तीन दोस्त थे, शिव प्रकाशन, अरविंदम और रामानधा। रामानधा कौन था? वही रामेश्वरम टेम्पल के पुजारी का बेटा रामानधा शास्त्री इसका पूरा नाम था, ठीक है। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। Now let's move to the second fill in the blanks. पूछ रहा है कि भाई who became a catering contractor for the Southern Railways, मतलब एपीजे अब्दुल कलाम के तीन दोस्तों में से कौन सा दोस्त ऐसा था जो रेलवेज में केटरिंग कॉन्ट्रैक्टर मतलब खाना वाना बांटने का काम किया करता था, ठीक है। कौन था वो? रामानधा था? नहीं, रामानधा तो भाई वो पुजारी का बेटा था, वो ये काम नहीं करता था, वो तो बाद में रामेश्वरम मंदिर का पुजारी बन गया। क्या अरविंदम या शिव प्रकाशन? तो मैं आपको बता दूं कि भाई अरविंदम जो था ना, वो लोगों को धार्मिक स्थलों में जाने के लिए गाड़ी ट्रांसपोर्ट अवेलेबल करवाता था, और जो शिव प्रकाशन था वही हमारा केटरिंग कॉन्ट्रैक्टर बन गया साउथर्न रेलवेज के लिए। याद रहेगा शिव प्रकाशन, ठीक है, शिव प्रकाशन साउथर्न रेलवेज, रिलेट कर लेना, याद रहेगा आपको। चलो आगे बढ़ते हैं अपने थर्ड फिल इन द ब्लैंक्स पर। आपसे पूछ रहा है कि भाई माई साइंस टीचर डैश, मतलब आपको अब एपीजे अब्दुल कलाम के साइंस टीचर का नाम बताना है। Who was the science teacher of APJ Abdul Kalam. यहां पर कहा जा रहा है कि भाई जो मेरे साइंस टीचर थे, वैसे तो वो ब्राह्मण परिवार से थे और उनकी जो पत्नी थी वो बहुत कंजर्वेटिव माइंड की थी, मतलब जात पात को बहुत मानती थी, ठीक है। लेकिन हमारे साइंस टीचर ऐसे नहीं थे, वो पत्नी से बिल्कुल उल्टे थे। अब इनके साइंस टीचर का क्या नाम था? क्या रामानधा शास्त्री नाम था? नहीं, रामानधा शास्त्री तो उनके दोस्त थे, शिव प्रकाशन भी उनके दोस्त थे। नन ऑफ द अबव होगा नहीं, इसलिए हमारा शिव सुब्रमण्य अय्यर, याद रखना शिव सुब्रमण्य अय्यर वो टीचर थे एपीजे अब्दुल कलाम के जिन्होंने उनकी पूरी लाइफ बदल दी थी, ठीक है। वो पंडित थे और ये एपीजे अब्दुल एपीजे अब्दुल कलाम एक मुसलमान थे, लेकिन फिर भी कोई फर्क नहीं था, वो अपने घर पर बुला के एपीजे को खाना खिलाते थे, ठीक है। चलो now seventh question from this chapter कि भाई इस चैप्टर में एक वर्ड यूज हुआ है दिनामनी। अब दिनामनी का मतलब क्या है? दिनामनी का मतलब क्या, जो डेली डेली डेट होता है, एक तारीख दो तारीख, उसको हम दिनामनी कहते हैं? नहीं, गलत है ये, इसको दिनामनी नहीं कहते। डेली न्यूज, जो हम डेली न्यूज पढ़ते हैं, क्या उसको हम दिनामनी कहते हैं? नहीं, मैं आपको बता दूं यार, दिना का मतलब होता है डेली, ठीक है, और मनी का मतलब क्या होता है? पेपर। जो डेली न्यूज़पेपर आता था उसको हम दिनामनी कहते हैं, डेली न्यूज़पेपर। जी हाँ, रामेश्वरम में उस समय जो न्यूज़पेपर आता था उसको दिनामनी कहा जाता था, याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। Now eight question from this chapter कि भाई साहब अब्दुल कलाम, अब्दुल कलाम की जो बायोग्राफी है उस बायोग्राफी का क्या नेम है? मतलब अब्दुल कलाम ने अपने ऊपर ही एक बुक लिख डाली है। जी हाँ, अपने पूरे जीवन के ऊपर उन्होंने किताब लिख डाली है और किताब का नाम रखा है Wings of Fire. अपना माई चाइल्डहुड मतलब चैप्टर नंबर 6 ओपन करना, जहां चैप्टर खत्म हुआ है ना वहां पर लिखा गया है कि taken from the book Wings of Fire. तो प्रोज वाला पोर्शन तो हमने खत्म कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे पोएट्री। जी हाँ, Term 1 के एग्जामिनेशन में आपके 4 पोएम्स आ रहे हैं, जिनमें से सबसे पहला है द रोड नॉट टेकन। ठीक है, अब देखो, अब इसी, अ, पोएम से कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को आंसर करते हैं। यार आप सभी ने ये पोएम जरूर पढ़ा होगा। ठीक है, तो एक बात बताओ कि इस पोएम को लिखने वाला कौन है, who is the poet of this poem, कौन है? मैं आपको बता दूं कि भाई आप अपने पोएम के नीचे देखोगे ना तो लिखा होगा रॉबर्ट फ्रॉस्ट। ये आपके बुक की पहली पोएम है यार, आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अमेरिकन पोएट है जो काफी सिंपल पोएम्स लिखते हैं, लेकिन उनकी मीनिंग काफी डीप होती है। ठीक है, अमेरिकन नहीं अमेरिकन होना चाहिए यहां पर, गॉट इट। चलो, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट याद रहेगा, द रोड नॉट टेकन के पोएट कौन है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भाई what does the poem the road not taken speak about, मतलब ये जो हमारी पोएम है द रोड नॉट टेकन, ये किस बारे में हमें बताती है? क्या ये दो रास्तों के प्लाइट के बारे में बताती है, दो लोगों के बारे में बताती है, या सिर्फ दो रास्तों के बारे में बताती है, या हम इंसान अपने जिंदगी में जो फैसले लेते हैं उसके बारे में बताती है? तो मैं आपको बता दूं यार कि इस पोएम में ना पोएट एक ऐसी जगह पर अपनी जिंदगी के एक ऐसे मोड़ पर आकर खड़ा है जहां पर उसके पास दो चॉइसेस हैं। अब ये हमें बताता है कि जो चॉइस, जो चीज हम चुनते हैं, जो रास्ता हम चुनेंगे, वही हमारा फ्यूचर डिसाइड करेगी। तो हमारा डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा कि ये जो पोएम है ये हमें किस बारे में बताती है, about the choices made by people. ठीक है, चलो थर्ड क्वेश्चन क्या है, which thing decides the person's future according to this poem. इस पोएम के अनुसार एक इंसान की जिंदगी किस चीज से तय होती है, किस चीज से एक इंसान की जिंदगी डिसाइड की जाती है? तो किस चीज से, जिस रास्ते पर वो चलता है, क्या उस, उस चीज से, या जो रास्ता वो छोड़ देता है उस चीज से उसकी जिंदगी डिसाइड होती है, या जो पछतावा वो करता है, या जो सक्सेस वो पाता है। ये तीनों गलत है, ऊपर वाला हमारा सही है कि भाई जो रास्ता तुम अपने जीवन में चुनोगे वही तुम्हारी फ्यूचर डिसाइड करेगी। अब मान लो तुम्हारे पास इलेवेंथ करने के बाद, ट्वेल्थ करने के बाद दो रास्ते हैं, तुम या तो डॉक्टर बन जाओ या तुम इंजीनियर बन जाओ। अब तुम इंजीनियर बनोगे तो इंजीनियर ही बनोगे ना, इंजीनियर वाला पढ़ाई पढ़ के तुम डॉक्टर तो बन नहीं जाओगे। तो बस वही आपसे पूछ रहा है। तो थर्ड वाला ऑप्शन क्या है, A, the path one chooses to walk, मतलब एक इंसान जिस रास्ते पर चलता है वही उस इंसान का फ्यूचर डिसाइड करता है। ठीक है, अच्छा चौथा क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि what is the message of this poem the road not taken, हमें क्या सिखाना चाहता है, क्या सिखाना चाहता है? अ, अपने डिसीजन, अपने फैसले बहुत बुद्धिमानी से लीजिए, क्या ये सिखाना चाहता है, या रोड्स बहुत कंफ्यूजिंग है ये सिखाना चाहता है, या रोड इज नथिंग मतलब रास्ता का मतलब कुछ होता नहीं है, क्या ये सिखाना चाहता है? नहीं यार, ये सब फालतू की चीजें हैं। बी, सी और डी ये नहीं होगा। हमारा क्या होगा, फर्स्ट वाला पोएम हमें सिखाता है कि जो भी हम अपने फैसले लें वो बहुत बुद्धिमानी से लें। क्यों? क्योंकि हमारे फैसले पर ही हमारी लाइफ डिपेंड होती है। अगर हम गलत फैसला लेते हैं तो हमारी लाइफ अंधकार में चली जाएगी, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि भाई जो पोएट था, आपने इस पोएम को पढ़ा होगा, तो पोएट ने दो रास्तों में से कौन सा रास्ता चुना? मतलब एक रास्ते में बहुत सारे लोग गए थे, ठीक है, और दूसरा रास्ता पूरा खाली पड़ा था, तो पोएट ने कौन सा रास्ता चुना था? ये दूसरा वाला जो खाली था। लेकिन क्यों चुना था ये बताओ मेरे को। Because he had to walk alone, because he had no vehicle, because he was one person या ऑल। मतलब आपसे पूछ रहा है कि why was the poet able to travel only one road, इन दोनों रास्तों पर पोएट क्यों नहीं चल पाया? तो यार आपके पोएम की दूसरी लाइन है कि and sorry I could not travel both because be one traveller. मतलब जो ये हमारा पोएट है वो केवल एक ही इंसान है ना, तो वो दो रास्तों पे कैसे चलेगा, एक ही रास्ते पे चलेगा ना। तो सी वाला हमारा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। Now sixth question from this poem, इस पोएम में येलो वुड एक वर्ड यूज हुआ है, येलो वुड की two roads diverged in a yellow wood. अब येलो वुड का मतलब क्या है? क्या जो पत्तियां गिर रही हैं उसका मतलब येलो वुड है? नहीं, गलत है। Forest with yellow leaves in the autumn season, जी हाँ यही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा कि भाई ऑटम सीजन में जो पीली पीली पत्तियां होती हैं, आपको पता है यार कि जब ऑटम सीजन आता है तो पत्तियां पक जाती हैं, येलो कलर की हो जाती हैं, और वही पत्तियां जब गिर जाएं, नीचे जंगल में गिरी हुई हो, तो उनको हम येलो वुड कहते हैं, ठीक है। Forest with yellow leaves in the autumn season. Woods का मतलब क्या होता है बेटा? वुड का मतलब होता है लकड़ी, और वहीं पर वुड्स हो जाए तो वो हो गया पूरा जंगल, ठीक है। वाटर का मतलब क्या होता है? वाटर का मतलब होता है पानी, अगर वाटर्स हो जाए तो वो हो गया पूरा समुद्र। गॉट इट? समझ में आ रहा है ना? बहुत मजेदार होती है इंग्लिश, बस समझने की जरूरत है तुम्हें। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? What shows the road has not been used by many people. मतलब दो रास्ते थे, एक रास्ते पर काफी लोग चले थे और दूसरा रास्ता पूरा खाली था। अब पोएट को कैसे पता चला कि दूसरे रास्ते पर कोई नहीं चला है? कैसे पता चला? चलो देखते हैं। अ, देखो क्या था, इस पोएम में ही एक लाइन यूज हुई है कि भाई जो दूसरा वाला रास्ता था वो क्या था, वो अनट्रैम्पल्ड था और ग्रीन था। मतलब अनट्रैम्पल्ड मतलब अ, लोगों ने उसको कुचला नहीं था, किसी का पांव उस रास्ते पर नहीं पड़ा था। तो ए वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा भाई। इसी चीज से हमें पता चलता है कि जो रोड था उस पर कोई भी नहीं चला था, ठीक है। चलो एट्थ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? एट्थ क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भाई what does the poet's decision of taking less travelled road signify. मतलब जो पोएट है वो दूसरा रास्ता चुनता है जिसको बहुत कम लोगों ने यूज किया था। अब इस चीज से तुम्हें पोएट के बारे में क्या पता चलता है? क्या पोएट बहुत ज्यादा रिस्क टेकिंग है, मतलब पोएट रिस्की काम करना पसंद करता है, या पोएट बहुत ज्यादा घमंडी है इसलिए वो दूसरे पर जाना चाहता है, या पोएट जानना चाहता है कि दूसरे रोड पर क्या मिलेगा इसलिए, या पोएट निग्लेक्ट करना चाहता है। तो मैं आपको बता दूं यार कि फिर से हमारा अगेन ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। जो पोएट है ना वो रिस्क टेकिंग है, मतलब वो काफी, अ, रिस्क लेता है अपने जीवन में, ठीक है। तो यही चीज हमें बताया गया है और इसीलिए पोएट ने वो रास्ता नहीं चुना जिस पर बाकी लोग जाते हैं, वो रास्ता चुना जिस पर कोई नहीं गया। ठीक है, चलो नाउ नाइन्थ क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भाई what did the poet choose the second road. Poet ने दूसरा रास्ता क्यों चुना? क्योंकि वो रास्ता काफी अच्छा था, क्योंकि वो रास्ता काफी सुंदर था, या उस रास्ते पर बहुत कम लोग गए थे और वो रास्ते पर चलने का पोएट का मन कर रहा था। जी हाँ, यही कारण था कि पोएट ने दूसरा रास्ता चुना, सेकेंड रोड चुना। क्या कारण था कि भाई उस रोड पर काफी कम लोग गए थे और पोएट को मन कर रहा था कि वो उस दूसरी रोड पर जाए जिस पर कोई नहीं गया है। ठीक है, चलो नाउ टेंथ क्वेश्चन है, last question of this particular chapter कि भाई पोएट का डिलेमा क्या था? दुविधा, डिलेमा का मतलब क्या होता है? दुविधा। पोएट किस दुविधा में था, इस रास्ते पे जाऊं या इस रास्ते पे जाऊं? ठीक है, whether he will be able to come back to the second road or not, या whether he will get time for himself, whether he will be successful, whether he will be able to walk, ये तीनों गलत होगा। ये पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। ठीक है, क्या है ये ऑप्शन कि पोएट इसलिए कंफ्यूज था क्योंकि वो अगर पहला रास्ता चुन लेता तो उसे ये कंफ्यूजन थी कि क्या वो दोबारा सेकंड रोड पर आ पाएगा या नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। Is it clear? बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। अब पोएम नंबर वन की तरह पोएम नंबर टू भी आपने पढ़ रखी होगी, द साउंड ऑफ म्यूजिक, ये जो चैप्टर नंबर सेकंड है उसी का ये पोएम है विंड। आपको ये विंड पढ़ने के बाद, ये पूरा पोएम पढ़ने के बाद आपको एक थोड़ी सी समरी में बता देता हूं यार कि इस पूरे पोएम में ना पोएट हमसे बोल रहा है कि भाई तुम अगर कठिनाइयों का सामना करोगे, अगर तुम कठिनाइयों के लिए रेडी रहोगे, डिफिकल्टीज के लिए अगर तुम रेडी रहोगे तो डिफिकल्टीज तुम्हारे फ्रेंड बन जाएंगे। बस इतना ही हमारे पोएम में बताया गया, ठीक है। एक एक करके इन क्वेश्चंस को करते हैं कि according to the poet who will be our friend if we are strong. अब देखो विंड का यहां पर सीधा सा मतलब डिफिकल्टीज से है, ठीक है। पोएट हमें बताना चाहता है कि भाई जैसे तुम हवाओं को, तेज हवाओं को आने से रोक नहीं सकते हो, वैसे ही तुम कठिनाइयों को भी आने से रोक नहीं सकते हो, लेकिन उससे बच जरूर सकते हो, ठीक है। चलो तो इस पहले क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि भाई पोएट के अनुसार तुम्हारा फ्रेंड कौन बन जाएगा अगर तुम मजबूत रहोगे, अगर तुम तैयार रहोगे तो। तो भाई पोएम के अनुसार बताना है तो विंड, ठीक है। अदरवाइज यहां पर अगर डिफिकल्टी होता तो डिफिकल्टी हमारा करेक्ट ऑप्शन होता कि कठिनाइयों से अगर हम डरेंगे नहीं, अगर हम कठिनाइयों के लिए पहले से स्ट्रांग रहेंगे तो जो डिफिकल्टी है वो हमारी फ्रेंड बन जाएगी, ठीक है। समझ में आया? चलो क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं कि name the things the wind had done. इस पोएम को पढ़ने के बाद आपने पढ़ा होगा यार कि पोएम में लिखा है ना कि don't break the shutters, don't torn the papers, बहुत कुछ लिखा गया है। तो वही बोल रहा है कि इस पोएम में क्या क्या विंड ने किया है। बारिश लेके आया, पेज पन्नों को फाड़ दिया, किताबें के पन्नों को फाड़ दिया है, इसके अलावा विंडोज के शटर्स को भी तोड़ दिया है। जी हाँ, ये तीनों काम विंड ने किया है, इसलिए ऑल ऑफ दीज हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। नाउ थर्ड क्वेश्चन की which word has been repeated in the poem. अगर आप अपनी ये जो विंड पोएम है ये पेज नंबर 30 पर है, पेज नंबर 30 की जब तुम नाइन्थ लाइन देखोगे ना तो उसमें एक वर्ड बहुत बार रिपीट हुआ है। लाइन क्या है? लाइन ये है कि भाई frail crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, crumbling life, मतलब क्रम्बलिंग वर्ड बार बार यूज हुआ है। तो यही आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि पोएम में कौन सा ऐसा वर्ड है जो बार बार यूज हुआ है। तो आप अपनी पेज नंबर 30 अपनी बिहाइव बुक का नाइन्थ लाइन देखोगे तो आपको दिखेगा कि क्रम्बलिंग वर्ड बहुत बार यूज हुआ है। ठीक है, चलो फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई ये जो विंड गॉड है, मतलब जो परेशानियां हैं, परेशानियां सबसे ज्यादा किसको आती है? जो लोग कमजोर होते हैं, जो लोग वीक पीपल होते हैं, उन्हें परेशानियां सबसे ज्यादा परेशान करती है। अब तुम अगर परेशानी के लिए तैयार हो, कोई मुसीबत के लिए तुम पहले से ही तैयार हो, तो वो तुम्हें परेशान थोड़ी ना करेगी, है कि नहीं? चलो तो फोर्थ वाले क्वेश्चन का आंसर हमारा ये है, weak people. Now fifth question, which word in the poem means to prosper. Prosper का मतलब होता है आगे बढ़ना। प्रॉस्पर का मतलब क्या होता है? आगे बढ़ना, बहुत तरक्की करना, इसका मतलब होता है प्रॉस्पर। ठीक है, स्टेडफास्ट, स्टेडफास्ट का मतलब मजबूत होता है। आपको इन चारों में से ढूंढना है कि आगे बढ़ना किसका मतलब है इन चारों में से। स्टेडफास्ट, स्टेडफास्ट का मतलब होता है मजबूत। फ्लोरिश, जी हाँ, फ्लोरिश का मतलब होता है फलना फूलना, आगे बढ़ना। तो प्रॉस्पर का जो डायरेक्ट मीनिंग होगा वो होगा फ्लोरिश। विनोज का मतलब होता है छाटना, तो ये भी नहीं होगा। क्रम्बलिंग का मतलब होता है कमजोर, तो ये भी नहीं होगा। ठीक है, चलो, so our sixth question is what is the message in the poem. इस पोएम से पोएट हमें क्या सिखाना चाहता है? क्या आपको मजबूत रहना है, आपको परेशानी के लिए हमेशा तैयार रहना है, ये सिखाता है? या आप अपने घर की खिड़कियों को मजबूत बनवाओ, ये सिखाता है? या आप हवाओं को रोक लो, ये सिखाता है? भाई तो ये दोनों तो फालतू के ऑप्शंस हैं। आपका पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, बी फर्म एंड स्ट्रांग। मतलब इस पोएम में पोएट हमें ये बताता है कि अगर तुम कठिनाइयों के लिए पहले से ही रेडी रहोगे ना, स्ट्रांग रहोगे, तैयार रहोगे, तो वो तुम्हें परेशान नहीं करेंगी। नाउ सेवेंथ क्वेश्चन की इस पोएम में एक फिगर ऑफ स्पीच का यूज हुआ है। फिगर ऑफ स्पीच मतलब अलंकार होता है जो पोएम को डेकोरेट करने के लिए, पोएम और अच्छा लगे पढ़ने में, इसलिए यूज करते हैं पोएट। तो इस पोएम में कौन सा फिगर ऑफ स्पीच का यूज हुआ है? तो मैं आपको बता दूं, पर्सोनिफिकेशन का यूज हुआ है। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? जब किसी नॉन लिविंग थिंग्स को, अ, एक इंसान मान लिया जाए तब हम वहां पर पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा इस पोएम में वर्ड यूज हुआ है विंड। ठीक है, विंड। आपने देखा होगा कि भाई जो विंड है वो दरवाजों को तोड़ रहा है, वो खिड़कियों को तोड़ रहा है, वो कमजोर लोगों को परेशान कर रहा है। तो ये काम तो सिर्फ इंसानों का होता है ना। तो यहां पर जो विंड है वो इंसान से कंपेयर किया गया है, इसलिए पर्सोनिफिकेशन हमारा फिगर ऑफ स्पीच इस क्वेश्चन, इस पोएम में है। समझ में आया? चलो, how can we be friends with the wind. यहां पर बोल रहा है कि भाई तुम विंड यानी डिफिकल्टीज यानी कठिनाइयों के लिए कैसे तैयार हो सकते हो। क्या तुम्हें इसके लिए मजबूत घर बनवाना पड़ेगा? नहीं यार, मजबूत घर कितना भी बनवा लो फिर भी डिफिकल्टीज परेशानी रहेंगी ही रहेंगी। तुम्हें अपनी बॉडी स्ट्रांग बनानी पड़ेगी, पता नहीं, हैविंग ए स्ट्रांग हार्ट, पता नहीं। तो भाई इसमें से कौन सा है? आपको इन तीनों में से तीनों करेक्ट ऑप्शन है। आपके घर भी मजबूत होने चाहिए, आपकी बॉडी भी स्ट्रांग होनी चाहिए, आपका दिल भी मजबूत होना चाहिए, तब जाकर विंड गॉड आपके फ्रेंड बनेंगे, ठीक है। नाउ नाइन्थ क्वेश्चन कि he won't do what you tell him, who is he in this line. इस लाइन में ना एक वर्ड यूज हुआ है, एक लाइन यूज हुई है कि भाई तुम विंड गॉड से जो कहोगे वो वो नहीं करेंगे। तो ही किसके लिए यूज हुआ है? विंड गॉड के लिए यूज हुआ है, ठीक है। चलो, so tenth question and last question of this particular poem कि इस पोएम में एक वर्ड है जिसका मतलब होता है कि अलग-अलग दिशाओं में फैला देना। कौन सा वर्ड है? स्कैटर। स्कैटर का मतलब क्या होता है? फैलाना ही तो होता है ना। थ्रो का मतलब होता है फेंकना, तो ये तो होगा नहीं। ब्रेक का मतलब होता है तोड़ना, ऑल ऑफ दिस तो होगा नहीं। तो स्कैटर हमारा क्या है? बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। अब आप ही के लिटरेचर बुक का पोएम नंबर 3 के एमसीक्यूज करने वाले हैं हम। जी हाँ, rain on the roof, the little girl Kezia, chapter number 3, इसके जस्ट बाद पोएम नंबर 3 आता है रेन ऑन द रूफ। और आपने बाकी पोएम्स की तरह इस पोएम को भी पढ़ रखा होगा, बिल्कुल पढ़ रखा होगा। चलो चेक करते हैं। First question from this poem कि भाई who is the poet of the poem, यानी रेन ऑन द रूफ को लिखने वाला पोएट कौन है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट, सुब्रमण्यम, कोएट्स किनी या डब्ल्यू बी ईट्स। तो मैं आपको बता दूं आपका करेक्ट ऑप्शन है कोएट्स किनी। जी हाँ, कोएट्स किनी पोएट है rain on the roof poem के, ठीक है। Now second question from this particular poem कि भाई what poetic device has been used in starry spheres and darling dreamer. देखो आपको मैं बता दूं, पोएटिक डिवाइस का मतलब वही होता है हमारा अलंकार। क्या होता है अलंकार, जिसे हम इंग्लिश में फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं। तो भाई कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है इन लाइंस में? देखो अगर किसी भी दो सेम वर्ड्स अगल बगल हो, जैसे देखो यहाँ पर एस और एस है, यहाँ पर डार्लिंग ड्रीमर्स है, तो वहां पर क्या होता है? एलिट्रेशन होता है। एलिट्रेशन का मतलब होता है बार बार दोहराना, ठीक है। जैसे स्टारी स्फीयर्स हो गया, एस और एस बार बार दोहराए गए हैं, रिपीट किए गए हैं। डार्लिंग ड्रीमर्स में डी और डी रिपीट किया गया है, दैट्स वाई कौन सा पोएटिक डिवाइस होगा? एलिट्रेशन होगा, ठीक है। याद रहेगा मेटाफर कहां पर होता है? जहां पर किसी का कंपैरिजन किया जाए। पर्सोनिफिकेशन कहां पर होता है? जहां पर किसी नॉन लिविंग थिंग को इंसान मान लिया जाए, ठीक है। चलो अभी हम आगे की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। क्वेश्चन नंबर 3 हमसे क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कि भाई which of these words is the use of the literary device of onomatopoeia। अब ओनोमोटोपाइया का क्या मतलब होता है? ओनोमोटोपाइया का मतलब होता है कोई एक ऐसा वर्ड यूज हुआ हो, जैसे कोई साउंड वर्ड, जैसे हम हिंदी में कहते हैं ना नदियां कल कल बहती हैं, तो नदियों के बहने की आवाज है कल कल। ऐसे होता है ना कुत्ता भौंकता है, डॉग बार्क्स, तो बार्क्स क्या है? ओनोमोटोपाइया है, ठीक है। आ, हम स्पैरोस क्राई कहते हैं, स्पैरोस चिर्प्स कहते हैं, मतलब स्पैरोस की आवाज क्या है? चिर्प करती है। तो किसी आवाज का अगर यूज हुआ हो तो वहां पर ओनोमोटोपाइया है। ब्लिस, ब्लिस का तो मतलब कोई साउंड होता नहीं है, शैडोज का मतलब परछाई होता है। और आगे देखते हैं सिंगल्स, सिंगल्स का मतलब होता है भाई जो वो होता है ना हमारे छतों के ऊपर लकड़ी का रेक्टेंगुलर बनाया जाता है ना, उसको क्या बोलते हैं पुराने जमाने में, उसको खपड़ैल बोलते थे, ठीक है। तो सिंगल्स भी नहीं होगा। यस, पैटर, पैटर का मतलब होता है टप टप की आवाज। किस चीज की आवाज? टप टप की आवाज। जब बारिश होती है ना तो पैटर होता है, ठीक है, तो टप टप की आवाज, तो यहाँ पर आवाज है इसलिए पैटर हमारा क्या है, ओनोमोटोपाइया। याद रखना ये कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, ओनोमोटोपाइया। ओनोमोटोपाइया एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें किसी साउंड का यूज हुआ हो, ठीक है। ये देखो रेन पैटर्स यानी बारिश टप टप गिरती है। चलो नाउ क्वेश्चन नंबर 4 की बात कर रहे हैं, what is the favourite activity of the poet during the rainy season. इस पोएम को पढ़ने के बाद आपको एक चीज पता चल गया होगा कि भाई जब भी बारिश आती थी तो ये जो पोएट था ना वो तकिए को पकड़कर अपने कॉटेज चैम्बर, अपने छोटे से घर के अंदर टप टप की आवाज सुनता था, ठीक है। तो ये इसका फेवरेट काम था जब बारिश होती थी। तो, तो क्या था, लिसनिंग टू म्यूजिक, क्या वो गाना सुनता था? अरे नहीं, गाना नहीं सुनता था यार। क्या वो मस्त एकदम स्नैक्स खाता था? नहीं, ये भी नहीं होगा। रोमिंग ऑन द रूफ, छत पर इधर उधर टहलता था? नहीं, ये भी नहीं होगा। तो तीन नहीं होगा तो आखिरी वाला तो होगा ही होगा। Yes, listening to the pitter patter sound of the rain, बारिश की टप टप की आवाज सुनना पोएट को बहुत ज्यादा पसंद था। नाउ क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं कि भाई who are darling dreamers in the poem. अब देखो यहाँ पर इस पोएम के बारे में अगर आपको थोड़ा सा मैं बताऊं ना, तो पोएट ना अपनी माँ को याद करता है और कहता है कि भाई जब मेरी माँ थी ना तो हम जैसे डार्लिंग ड्रीमर, हम जैसे डार्लिंग ड्रीमर मतलब जो बच्चे होते हैं, इनकी माँ बड़ी थी और ये पोएट क्या थे, बच्चे थे, ठीक है। तो बच्चों के लिए ये डार्लिंग ड्रीमर वर्ड यूज हुआ है, जो बच्चे बरसात के मौसम में सो जाते हैं अक्सर ना और मस्त सपने देखते हैं, तो बस उन्हीं के लिए डार्लिंग ड्रीमर का यूज हुआ है। तो चिल्ड्रंस के लिए डार्लिंग ड्रीमर का यूज हुआ है। गॉट इट, समझ में आया। नाउ क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं कि भाई what is the memory that comes to the poet's mind repeatedly. बारिश के मौसम में पोएट को किस चीज की याद आती थी, किस इंसान की याद आती थी? अपनी माँ की, हिज मदर। क्यों? क्योंकि भाई पोएट के साथ अब उनकी माँ नहीं है, वो पास्ड आउट हो गई है, ठीक है। सेवन क्वेश्चन क्या होता है? सेवन क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भाई and a thousand recollections weave their air thread into woof. ये लाइन है पोएम की, कहता है कि भाई जब बारिश होती है ना तो हजारों यादें एक गुच्छा बनाकर, वूफ का मतलब क्या होता है, गुच्छा, एक गुच्छा बनाकर मेरे दिमाग में आने लगती हैं। तो वही पूछ रहा है कि वूफ का मतलब क्या है। वूफ का मतलब होता है वुवन क्लोथ, ड्रीम्स, मेमोरीज या नन ऑफ द एबव। तो इसका नन ऑफ द एबव होगा, ठीक है। रिकलेक्शंस का मतलब होता है मेमोरी, ड्रीम्स सपने होते हैं, तो वूफ का मतलब तो होता नहीं है। वूफ का मतलब होता है गुच्छा। जैसे आपने देखा होगा ऊन का गुच्छा, ऊन होता है ना, लपेट देते हैं हम, बड़ा सा गोला बन जाता है, तो वूफ उसी को कहते हैं। तो नन ऑफ द एबव इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें क्या है, तीनों ही इसका गलत ऑप्शन है, ठीक है। वुबन क्लोथ का मतलब होता है सिला हुआ कपड़ा, वो भी नहीं होगा हमारा। चलो आगे की बात करते हैं एट्थ वाला, ठीक है। एट्थ वाला क्या पूछ रहा है कि भाई कॉटेज चैम्बर का मतलब क्या है? कॉटेज चैम्बर मतलब एक छोटा सा घर हो और उसका एक छोटा सा रूम, ठीक है। क्या कॉटेज चैम्बर का मतलब बेड होता है? नहीं, a room in the cottage. हाँ बिल्कुल, चैम्बर का मतलब क्या होता है? चैम्बर का मतलब होता है रूम, ठीक है। आ, किसी छोटे से घर में एक छोटा सा रूम, बस यही मतलब है कॉटेज चैम्बर का, ठीक है। तो हमारा बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। एट्थ क्वेश्चन को भी हमने कर लिया। Now is the time for ninth question की रिकलेक्शंस का मतलब क्या हुआ? री का मतलब दोबारा, ठीक है। क्या री का मतलब क्या होता है? दोबारा, और कलेक्शंस का मतलब होता है यादें, दोबारा याद करना, या इसको हम मेमोरीज कह सकते हैं, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। So this is all about this particular poem. Now हम आपकी ही लिटरेचर बुक का poem number 5 a legend of Northland, जो आपके Term 1 के एग्जाम में आने वाला आखिरी पोएम है, इसके एमसीक्यूज को देखने वाले हैं। अब इस पोएम को आपने पढ़ा ही होगा। ये जो पूरा पोएम है वो एक बैलेड है। बैलेड का मतलब तो आपको पता होगा ना, जब स्टोरी को हम पोएम के थ्रू दिखा दें, पोएम के थ्रू लिख दें, तो दैट इज कॉल्ड बैलेड, ठीक है। इस पूरे पोएम में एक कहानी बताई गई है, सेंट पीटर एक सन्यासी है, उसके बारे में बताई गई है कि भाई सेंट पीटर स्लेजिंग के लिए निकलते हैं, मतलब अपना घोड़ा गाड़ी लेके, या आपने देखा होगा कि बर्फीले जगहों पर कुत्ते एक गाड़ी को खींचते हैं, ठीक है, और वो बर्फ से एकदम स्लाइड करके एकदम खिसक कर वो गाड़ी चलती है और उसको कुत्ते खींचते रहते हैं। आप पिक्चर देख पा रहे होगे बगल में, बस इसी को हम स्लेजिंग कहते हैं, ठीक है। तो सेंट पीटर स्लेजिंग के लिए निकलते हैं और उनको काफी भूख प्यास लगी होती है। वो एक औरत के घर पर पहुंचते हैं, उससे ब्रेड मांगते हैं, मतलब रोटी मांगते हैं, लेकिन वो जो औरत होती है ना वो काफी लालची होती है। इस वजह से ये सेंट पीटर उस औरत को श्राप दे देते हैं कि जा बेटा तू अब क्या बन जाएगी, पक्षी बन जाएगी, ठीक है। तो ये था पूरा पोएम। चलो इसी से कुछ क्वेश्चंस हैं कि what message does this poem a legend of Northland convey, मतलब इस पोएम को पढ़ने के बाद आपको क्या मैसेज मिला, आपको क्या सीखने को मिला। लालची बनो, क्या ये आपको सिखाता है ये पोएम? नहीं यार, कोई भी पोएम नहीं सिखाएगा कि तुम लालची बनो। गरीबों की मदद ना करो ये सिखा रहा है, या लालची मत बनो और गरीबों की मदद करो, भूखे लोगों की मदद करो, ये सिखाता है। जी हाँ, यही तो सिखाता है ना। सेंट पीटर भूखे थे, उस औरत ने उस, उनकी मदद नहीं करी, इसलिए सेंट पीटर ने श्राप दे दिया कि जाओ तुम पक्षी बन जाओ, ठीक है। तो भाई हमें क्या करना है, हमें लालची नहीं बनना है, हमें गरीबों की मदद भी करनी है और भूखे लोगों को खाना भी देना चाहिए। यही मैसेज हमें ये पोएम सिखाता है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई what made Saint Peter angry with the women, तो ये जो सेंट पीटर थे ये उस औरत से गुस्सा क्यों हो गए थे? क्योंकि वो औरत जो थी वो केक बना रही थी इसलिए? नहीं। क्या वो पतला केक बना रही थी इसलिए? नहीं, इससे भी उन्हें गुस्सा नहीं आया। उन्हें गुस्सा कब आया कि भाई वो औरत ना बार बार केक का टुकड़ा ले रही थी, वो उसको पतला किए जा रही, पतला किए जा रही, उसको लग रहा था कि मैं ज्यादा दे रही हूँ, ज्यादा दे रही हूँ, ज्यादा दे रही हूँ। तो ये देखकर सेंट पीटर को गुस्सा आ गया, ठीक है। सो सी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। Now third question from this poem. Third question क्या बोल रहा है कि भाई Which bird did the saint's curse change the women into? ये जो सेंट पीटर होते हैं वो इस औरत को श्राप दे देते हैं कि बेटा तू इतनी लालची है ना कि जा तू अब से क्या करेगी, अपने खाने के लिए अपने रहने के लिए जुगाड़ करेगी। तो इसलिए उन्होंने इस औरत को पक्षी में बदल दिया। किस पक्षी में? वुड पेकर में। वुड पेकर का आप मतलब जानते हो ना, ये फिगर देख रहे हो, that is woodpecker. Woodpecker आपने देखा होगा कि वो लकड़ी में होल करती रहती है, छेद करती रहती है, तो वही वुड पेकर है, ठीक है। तो सेंट पीटर के श्राप से ये औरत क्या बन जाती है, वुड पेकर नाम का एक बर्ड बन जाती है, ठीक है। वुड पेकर आपने देखा होगा यार, हम इसको हिंदी में खटखड़वा कहते हैं, ठीक है, मजाक ही है लेकिन हाँ बोलते हैं इसको हम। चलो फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भाई आपको इस पोएम में कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स ढूंढने, किसके एग्जाम्पल्स? एलिट्रेशन के। एलिट्रेशन क्या है? Alliteration is figure of speech. ये एक ऐसी फिगर ऑफ स्पीच होती है जिसमें कोई एक लेटर बार बार रिपीट किया गया हो, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पर टेल का टी, द का टी, टेल का टी, टू का टी, इधर भी देखो फेंट का एफ, ठीक है, फास्टिंग का एफ, इधर भी देखो केक्स, फिर सॉरी केक्स नहीं, एस, सीम, फिर स्मॉल। तो यहां पर क्या किया गया है कि एक ही लाइन में जब बहुत सारे सेम वर्ड्स यूज हो जाएं वहां पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होता है? अलिट्रेशन होता है। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। सो ये तीनों है हमारा, मतलब ऑल हमारा करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। चलो फिफ्थ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि भाई when do people go for sledging, sledging कब की जाती है? तो भाई ये ऑब्वियस है ना यार, स्लेजिंग का मतलब क्या होता है? बर्फ के ऊपर गाड़ी को चलाना, ठीक है। आप ये पिक्चर देख पा रहे हो, ये जो इंसान है ये बर्फ के ऊपर कुत्तों से गाड़ी को खिंचवा रहा है, इसी को स्लेजिंग कहते हैं। तो स्लेजिंग कब की जाती है? गर्मियों के मौसम में नहीं, छुट्टियों में नहीं, हाँ जब बर्फ पड़ती है तब स्लेजिंग की जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई बर्फ नहीं रहेगी तो ये गाड़ी तो सरक के चलती है ना, खिसक के चलती है, फिसल के चलती है, चल ही नहीं पाएगी। चलो सिक्स्थ क्वेश्चन इसी पोएम का कि who is the poet of the poem a legend of Northland. इस महान कहानीकार का नाम बताइए जिन्होंने इस पोएम को लिखा है। कौन है? विलियम फ्रॉस्ट नहीं, गलत। रस्किन बॉन्ड नहीं, कॉली नहीं, यस फोएबे कैरी। याद रहेगा, इनका नाम थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन याद तुम कर सकते हो कि भाई जो आपके बिहाइव का आखिरी पोएम आ रहा है उसके जो पोएट है फोएबे कैरी, और लेजेंड ऑफ नॉर्थलैंड के पोएट कौन है? फोएबे कैरी। तो इस तरीके से बिहाइव के सभी प्रोज और पोएट्री वाले सेक्शन यहीं पर खत्म हो जाते हैं। नाउ इज द टाइम कि अब हम मूवमेंट्स के कुछ एमसीक्यूज कर ले। मूवमेंट्स का पहला चैप्टर है द लॉस्ट चाइल्ड, ठीक है। अब देखो लॉस्ट चाइल्ड को आपने पढ़ा होगा, ये पूरा पोएम किसके बारे में? एक बच्चे के बारे में है। बच्चा अपने माता पिता के साथ मेला घूमने जाता है, मेले में खो जाता है, ठीक है। पहले वो बच्चा मेले में जाने के बाद उसे खिलौना चाहिए था, मिठाइयां चाहिए थी, लेकिन जब उसके माँ बाप खो गए तो उसे कुछ नहीं चाहिए, उसे केवल अपने पेरेंट्स चाहिए थे, ठीक है। तो यही कहानी में बताया गया है। First question from this particular story कि name the things that the child saw on his way to the fair. मतलब अगर आपने इस कहानी को डिटेल में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि भाई जब बच्चा मेला जा रहा था अपने माता पिता के साथ तो उसे रास्ते में क्या-क्या दिखाई देता है। खिलौने, हाँ खिलौने भी दिखाई देते हैं, मिठाइयां और गार्लैंड्स, हाँ ये भी दिखाई देते हैं, बलून, हाँ ये भी दिखाई देते हैं। तो all is our correct answer, ठीक है। आप जब इस पोएम को पढ़ोगे तो आपके फर्स्ट या सेकंड पैराग्राफ में ही पता चल जाएगा कि बच्चे को रास्ते में क्या-क्या दिखता है। खिलौने दिखते हैं, मिठाइयां दिखती हैं, इस बच्चे को बर्फी बहुत पसंद थी, ठीक है, बलून्स, गुब्बारे भी दिखते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव हमारा करेक्ट आंसर होगा। Now let's move to the second question of this story. Second question क्या पूछ रहा है कि भाई what did the child want to eat at the fair. इसी चैप्टर में हमें बताया गया है कि बच्चे को एक बहुत ही एक, एक ऐसी चीज थी, एक ऐसी मिठाई थी जो बहुत पसंद थी। वो कौन सी मिठाई थी? बर्फी, पेस्ट्री, लड्डू या जलेबी? जी हाँ, barfi is our correct answer. इस बच्चे को बर्फी बहुत पसंद थी और मेले में जाने के बाद ये बच्चा अपने माता पिता से कहता है, मतलब कह तो नहीं पाता लेकिन सोचता है कि काश मैं वो बर्फी खा पाता, ठीक है। पेस्ट्री भी नहीं, लड्डू भी नहीं, जलेबी भी नहीं, ये पेस्ट्री तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता कहानी में, पेस्ट्री बिल्कुल नहीं। Now third question of this particular story क्या कहता है? कहता है कि भाई when did the child realise that he had lost his way. इस बच्चे को कब पता चला कि वो अपना रास्ता भूल गया है, वो अपने माता पिता से अलग हो गया है? जब बच्चा दौड़ रहा था तब नहीं, जब बच्चा आइसक्रीम खा रहा था तब। भाई बच्चा आइसक्रीम खा ही नहीं रहा था, ठीक है, तो ये वाला तो ऑप्शन बिल्कुल नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, नन हो ही नहीं सकता, इसलिए हमारा ये सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। देखो जब आप स्टोरी को पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि बच्चा ना खिलौनों को अवॉइड कर देता है कि चलो यार मेरे माँ बाप नहीं दिलाएंगे, छोड़ देता हूँ। बलून्स को भी अवॉइड कर देता है, मिठाइयों के लिए भी जिद नहीं करता, लेकिन जब वो गोल गोल घूमने वाला झूला देखता है ना तो उससे रहा नहीं जाता। वो अपने पेरेंट्स से पूछने के लिए पीछे मुड़ता है, लेकिन देखता है उसके पेरेंट्स गायब हैं, ठीक है। तो भाई इस मोमेंट्स पर, इस पॉइंट ऑफ टाइम पर ये बच्चा अपने माँ बाप से अलग हो गया। चलो अब हम बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की कि भाई why did the child lose his interest in all the things he was interested earlier. जब बच्चे के माँ बाप खो जाते हैं ना तो बच्चों को पहले, उस बच्चे को पहले खिलौना चाहिए था, बलून चाहिए था, बर्फी चाहिए थी, लेकिन अब उसे कुछ नहीं चाहिए। अब उसे क्या चाहिए? अब उसे केवल अपने माता पिता चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि because of separation from his parents, या because of no response from his parents, या because his interest was change, या हम कुछ कह नहीं सकते। तो यार देखो, सबसे पहले उसके माता पिता होंगे तब तो रिस्पॉन्स करेंगे ना, तो ये वाला तो है ही नहीं। क्या बच्चे का इंटरेस्ट नहीं रहा अब खिलौने विलौनों में, इसलिए वो आ, अपने माँ बाप के पास जाना चाहता है? नहीं, ऐसा नहीं, ये सब गलत ऑप्शंस है। हमारा ये वाला ऑप्शन सही है कि भाई बच्चे को जब पता चला कि वो अपने पेरेंट्स से अलग हो गया है और रास्ता भटक गया है, तब उसे कुछ भी नहीं चाहिए था, उसे केवल अपने पेरेंट्स चाहिए होते थे, ठीक है। चलो fifth question from this story, पहला क्वेश्चन, दूसरा, तीसरा, चौथा हमने कर लिया, पांचवा देखते हैं। What did the child realise after losing his parents. बच्चा जब अपने माता पिता से अलग हो जाता है तब उसे क्या एहसास होता है?
तब उसे ये लगता है कि भाई मेला तो बड़े ही मजेदार है। नहीं, तब उसे ये नहीं लगता, उसका धक धक हो रहा होता है कि मेरे पेरेंट्स कहाँ गए। तुम ही बताओ, तुम ही मेले में जाओ, खो जाओ, तो तुम डरोगे नहीं कि मेरे पेरेंट्स कहाँ हैं? उस समय तुम्हें कितने भी खिलौने दिला दो, लेकिन तुम्हें वो नहीं चाहिए, तुम्हें केवल पेरेंट्स चाहिए। तो इस बच्चे को भी पेरेंट्स चाहिए था, ठीक है। तो बच्चे को अपने माता पिता से अलग होने के बाद क्या रियलाइज होता है? उसे ये रियलाइज होता है कि मेला बड़ा मजेदार है, या उसे ये रियलाइज होता है कि भाई खिलौने बड़े अट्रैक्टिव हैं, या उसे ये रियलाइज होता है कि माता पिता इस जीवन में सबसे अमूल्य धन है, उनके कंपैरिजन में कुछ भी नहीं है। जी हाँ, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन होता है। बच्चे को तब पता चलता है कि भाई पेरेंट्स की वैल्यू क्या है। Now question number 6 from this story. Question number 6 हमसे बोल रहा है कि भाई द लॉस्ट चाइल्ड, ये जो पूरा चैप्टर है, इस चैप्टर को किसने लिखा है? सुधा मूर्ति ने, मुल्क राज आनंद ने, अमृता प्रीतम या all of the above? All of the above तो हो ही नहीं सकता। मुल्क राज आनंद, याद कर लेना, आपके मूवमेंट्स के पहले चैप्टर के जो राइटर हैं वो है मुल्क राज आनंद। आपके बिहाइव के जो पहले चैप्टर के राइटर हैं वो है आइसक एसिमोव, ठीक है, याद रहेगा। Now seventh question from this chapter कि भाई इस पूरे स्टोरी को पढ़ने के बाद हमें क्या पता चलता है, ये स्टोरी हमें क्या सिखाना चाहता है, इस स्टोरी में हमें क्या ज्ञान मिलता है, ठीक है। क्या हमें ये सीखने को मिलता है कि भाई पेरेंट्स और चिल्ड्रन के बीच में क्या बॉन्डिंग होती है, क्या प्यार होता है? क्या हमें ये सीखने को मिलता है कि गांव के लोग अच्छे होते हैं? क्या हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें गांव के मेलों में जाना चाहिए? तो ये दोनों तो बकवास है, नन होगा ही नहीं। हमारा ये वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, close bonding between parents and children. इस स्टोरी में एक बच्चे और माता-पिता के बीच में कितना प्यार होता है ये दिखाया गया है। नाउ क्वेश्चन नंबर 8 कि जब बच्चा अपने माता-पिता से अलग हो जाता है तो वो हर चीज को मना कर देता है। उसे ना खिलौने चाहिए, ना बलून्स चाहिए, ना उसे कोई मिठाई चाहिए, ठीक है। बच्चा यही था, ये पहले खिलौने के लिए रो रहा था, लेकिन अब उसे ये नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? क्या खिलौने से उसका मन भर गया है? क्या अब वो खिलौना नहीं खेलना चाहता? या because being with parent was more important, क्योंकि उस बच्चे के लिए अपने माता-पिता ज्यादा जरूरी थे, इसलिए वो बाकी चीजों को मना कर रहा था। जी हाँ, सी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा कि भाई बच्चा जब अपने माता-पिता से अलग हो गया तो उसे इस दुनिया की कोई चीज अच्छी नहीं लग रही थी, उसे केवल अपने पेरेंट्स चाहिए होते हैं। गॉट इट? समझ में आया? So finally we have completed all the 10 chapters. Now अब आपके लिए एक होमवर्क है। क्या होमवर्क है? Chapter number 2 the adventure of Toto, chapter number 3 in the kingdom of fools, and chapter number 4, what is the name of chapter number 4? The happy prince. अब ये तीनों चैप्टर आपको अपने प्रैक्टिस के लिए रखना है। इस पीडीएफ की लिंक आपको डायरेक्ट लिंक और टेलीग्राम की लिंक दोनों मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है इन्हें, इन सभी क्वेश्चंस को, जो ये सभी क्वेश्चंस इन चैप्टर के हैं, इनको आपको अपने से करना है। एंड लेट्स चेक कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। So this is all about this video. Hope you have loved this video. So your love यार, because it took a lot of time to make such videos जिसमें आपके सभी चैप्टर्स कवर किए जाएं। So thank you so much for watching. Subscribe कर देना यार, और क्या ही बोलूं, पढ़ो लिखो खुश रहो। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।